हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, नमस्ते, स्वागत है आप सभी का IAS PSC SOLUTION में। तो देखिए, रणभूमि का ये एपिसोड नंबर दो है हमारा। पहला एपिसोड हमने कल किया था जिसमें हमने सौ महत्वपूर्ण प्रश्नों को किया था। आज भी हम लोग सौ प्रश्नों को और करने वाले हैं। कुल हम एक हज़ार प्रश्नों को करने वाले हैं इस श्रृंखला में। इसके बाद हमारा एक और श्रृंखला आएगा, एक और सीरीज आएगा, ठीक है, सीजन टू इसका फिर से आएगा। ये सीजन वन है जिसमें हम एक हज़ार प्रश्नों को देख रहे हैं। तो जितना हो सके अपने सभी साथियों के साथ इस सेशन को शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। इसमें आपको बता दूं कि सभी के सभी प्रश्न जो है वो मिक्स होते हैं, history, geography, economics, polity, science, current affair, Bihar GK, हर जगह से क्वेश्चन सॉरी <clears throat> हर जगह से क्वेश्चन लिए जाते हैं, ठीक है। तो एक तरह से ये आप लोगों के लिए प्रैक्टिस है। इसमें आप लोग अपने आप को टेस्ट कर पाएंगे कि हम सौ प्रश्न में कितना सही कर पा रहे हैं, कितना गलत कर पा रहे हैं। और इसमें अ, बिल्कुल चुनिंदा प्रश्न रहते हैं, बेहतर क्वेश्चन रहते हैं, बिल्कुल bpsc के अनुरूप इसको बनाया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं सेशन को। सेशन को पहले शेयर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए जितना हो सके अपने सभी साथियों के साथ। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को बताना चाहता हूं कि हमारा ऐप है EduSol, इसको इंस्टॉल जरूर कीजिएगा। यहाँ पे Full Length Test आप लोगों को मिल रहा है बिल्कुल फ्री में। आप यहाँ टेस्ट जाकर के लगाइए, यहाँ पे आप अपना रैंकिंग देख सकते हैं। यह हमारा टेस्ट सीरीज है, पंद्रह सेट का आया है, आप लोगों को इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। bihar current affairs हमने बीस महीने का लॉन्च किया ई बुक के फॉर्मेट में, ये भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। किसी प्रकार की कोई दिक्कत समस्या हो तो इस नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। ये रहा आज का पहला क्वेश्चन। पहला प्रश्न है, मुस्लिम लीग का प्रथम सम्मेलन हुआ था। मुस्लिम लीग का प्रथम सम्मेलन कहां हुआ था? अमृतसर में, पटना में, दिल्ली में या फिर अलीगढ़ में? आंसर कीजिए बाबू। मुस्लिम लीग का प्रथम सम्मेलन कहां हुआ था? Good evening, good evening, Nalanda से हैं राजीव, वेलकम। बताइए, कहा जा रहा है कि मुस्लिम लीग का प्रथम सम्मेलन हुआ था। देखिए इसका सही जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, अमृतसर जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। आपको बता दूं कि आ, मुस्लिम लीग का गठन किया गया था उन्नीस सौ छह ईस्वी में। कहां पर किया गया था? आगा खां के नेतृत्व में, सलीम उल्ला खां और आगा खां के नेतृत्व में उन्नीस सौ छह ईस्वी में ढाका में इसकी स्थापना की जाती है। कहां की जाती है? बांग्लादेश की वर्तमान में राजधानी है ढाका, वहां पर मुस्लिम लीग का गठन किया जाता है। मुस्लिम लीग का मेन उद्देश्य था कि अलग से मुस्लिमों के लिए, मुस्लिमों के हित के लिए काम करना इसका मेन उद्देश्य था। आगे चल करके इनका मुख्य उद्देश्य हो गया था कि मुस्लिम बहुल प्रांत जो है उसको अलग से एक देश बनाना, ठीक है। तो इन्होंने पाकिस्तान की मांग की थी, मुस्लिम बहुल क्षेत्र पाकिस्तान की मांग मुस्लिम लीग के द्वारा ही किया गया था। तो इस लीग का संविधान जो है, अगर आप लोगों से पूछे कि इस लीग का संविधान कहां पर तैयार हुआ था, तो इस लीग का संविधान 1906 में कराची में तैयार हुआ था, ठीक है, कराची में तैयार हुआ था इसका संविधान। इसका पहला जो अधिवेशन हुआ था वो अमृतसर में हुआ था। याद रखिएगा कि पहला अधिवेशन अमृतसर के, पंजाब में, पंजाब के अमृतसर में हुआ था। अच्छा, इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो इसकी अध्यक्षता आगा खां के द्वारा की गई थी, ठीक है, इसकी अध्यक्षता आगा खां के द्वारा की गई थी। अच्छा, ये मुस्लिम लीग जो था इसी ने बंगाल विभाजन का समर्थन किया था। हमने आपको बताया था कि 1905 ईस्वी में, 1905 ईस्वी में कर्जन के द्वारा बंगाल का विभाजन किया जाता है, ठीक है, बंगाल विभाजन किया जाता है। इसमें क्या किया गया था कि बंगाल को दो हिस्सों में बांट दिया गया था, एक मुस्लिम बहुल क्षेत्र पूर्वी बंगाल, ठीक है, और एक पश्चिमी बंगाल जिसमें हिंदू आबादी ज्यादा थी। अब इस बंगाल विभाजन का समर्थन मुस्लिम लीग ने किया था, क्योंकि मुस्लिमों के कान में पहले ही जाकर के और कर्जन ने बोल दिया था कि हम आपके हित के लिए ही ऐसा कर रहे हैं, जबकि उन्होंने सबके सामने ये कहा कि हम बंगाल का विभाजन इसलिए कर रहे हैं कि हम इतने बड़े इतने बड़े क्षेत्र को यहाँ का प्रशासन जो है अच्छे ढंग से हम नहीं चला पा रहे हैं, इसलिए अच्छे से प्रशासन को चलाने के लिए हम हमें इसका डिवीजन करना पड़ रहा है। तो 1905 में बंगाल विभाजन किया था आ, कर्जन ने, ठीक है, कर्जन ने। अच्छा, इसके उपरांत बंगाल में एक आंदोलन शुरू हुआ था, बंगाल के लोगों ने इसका काफी पुरजोर विरोध किया था। उस आंदोलन का नाम था स्वदेशी आंदोलन, ठीक है, स्वदेशी आंदोलन। तो ये क्वेश्चन अभी आया था 67वीं BPSC का जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था कि स्वदेशी आंदोलन कहाँ हुआ था या किसके विरुद्ध हुआ था, शायद इस टाइप से क्वेश्चन जो है वो आप लोगों से पूछा गया था, ठीक है। तो ये चीज आप लोगों को याद रखना है। चलिए आगे चलते हैं। कांची में प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किसने किया है, बताइए। हाँ, पीडीएफ आप लोगों को आज दोनों क्लास का मिल जाएगा और बाकी जो भी छूटा हुआ पीडीएफ है वो भी EduSol ऐप में आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। आज रात को अपलोड कर दिया जाएगा पीडीएफ। देखिए पीडीएफ का साइज बहुत बड़ा हो जाता है, 200-300 एमबी का हो जाता है, तो उसको कंप्रेस करना पड़ता है, तो इसलिए अभी कंप्रेस नहीं हुआ है, कंप्रेस करके और उसको हम आपको दे देंगे। पीडीएफ के लिए चिंता मत कीजिए आप लोग, ठीक है। चलिए बाबू, कहा जा रहा है कि कांची में प्रसिद्ध कैलाश मंदिर, इसका निर्माण किसने किया था? महेंद्र बर्मन प्रथम, नरसिंह बर्मन द्वितीय, नंदी बर्मन द्वितीय या दंती बर्मन ने।
देखिए इसका सही आंसर जो भी स्टूडेंट अगर ऑप्शन बी कर रहे हैं नरसिंह वर्मन द्वितीय, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। कांची के कैलाश मंदिर, ठीक है, कांची के कैलाश मंदिर का निर्माण, देखिए नरसिंह वर्मन द्वितीय की अगर हम लोग बात करें तो नरसिंह वर्मन द्वितीय के दरबार में एक व्यक्ति रहते थे जिनका नाम था दंडी, ठीक है, और इन्होंने ही कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था। आपको बता दूं कि इनके ओर से एक पुस्तक लिखी गई थी दंडी की ओर से, जिसका नाम था दशावतार, है ना, दशावतार चरित, एक पुस्तक इनके द्वारा लिखी गई थी। अच्छा, हो सकता है आप लोगों से पूछ ले कि एलोरा का जो कैलाश मंदिर है उसका निर्माण किसने किया था, ठीक है, आपसे पूछ सकता है। यहाँ पे चूंकि कांची का कैलाश मंदिर है, एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट वंश के शासक कृष्ण प्रथम ने किया था, ठीक है, एलोरा के कैलाश मंदिर, कैलाश मंदिर तो इसका निर्माण किया था राष्ट्रकूट वंश के शासक कृष्ण प्रथम ने। तो यहां पे कंफ्यूज करके आप गलत मत कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा कि एलोरा पूछा जा रहा है या कांची पूछा जा रहा है आप लोगों से, ठीक है। महेंद्र वर्मन की अगर हम लोग बात करें तो इन्होंने मत विलास प्रहसन पुस्तक लिखी थी, मत विलास प्रहसन, कल भी शायद मैंने इसके ऊपर चर्चा की थी। यह पुस्तक महेंद्र वर्मन प्रथम के द्वारा लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए आगे है, निम्नलिखित में से किस पर, निम्नलिखित में से किस पर अकबर की विजय होने की स्मृति में बुलंद दरवाजे का निर्माण किया गया था? कहा जा रहा है कि किस क्षेत्र पर अकबर ने विजय प्राप्त की थी उसी के उपलक्ष्य में इसने बुलंद दरवाजा का निर्माण किया था। मालवा, दक्कन, बंगाल या फिर गुजरात। देखिए बाबू, इसका सही आंसर जो भी गुजरात कर रहे हैं, गुजरात विजय के उपलक्ष्य में इसने बुलंद दरवाजा का निर्माण किया था। अब आपको बता दूं कि बुलंद दरवाजा का निर्माण कब किया गया था? 1572 ईस्वी में किया, किया गया था, ठीक है। और 1556 से लेकर के अकबर की अगर हम बात करें, अकबर की बात करें तो 1556 से लेकर के 1556 से लेकर के और 1605 ईस्वी तक इसका शासनकाल रहा था। इसी अकबर के शासनकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी का ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन किया गया था। कई बार bpsc में प्रश्न पूछा गया है। दिसंबर 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन किया जाता है। दिसंबर 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन किया जाता है। उस समय भारत का जो शासक था वो था अकबर, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे जब गुजरात विजय इसने किया था अकबर ने, तो उस समय गुजरात का शासक कौन था? तो मुजफ्फर शाह तृतीय।
मुजफ्फर शाह तृतीय इसका नाम था बाबू, ठीक है, मुजफ्फर शाह तृतीय। लेकिन एक बार हारने के बाद फिर से इसने युद्ध किया अकबर के साथ, फिर से दोबारा इसको हारना पड़ा, ठीक है। अब जब इसने गुजरात विजय कर ली थी अकबर ने, तो यहां पर अपने रथ के साथ टोडरमल को भी लेकर के गया था, टोडरमल, ठीक है, टोडरमल को भी अकबर लेकर के गया था और टोडरमल को वजीर बनाया था इसने, वजीर और वित्त मंत्री बनाया था। वजीर और वित्त मंत्री पद पर टोडरमल को अकबर ने नियुक्त किया था। अच्छा, यही टोडरमल हैं जिन्होंने दहसाला बंदोबस्ती लागू किया था। दहसाला बंदोबस्ती, दहसाला बंदोबस्ती 1580 ईस्वी में, 1580 ईस्वी में टोडरमल के द्वारा ही लागू किया गया था। चलिए आगे चलते हैं। सिंध को अंग्रेजों ने कब अधिकृत किया था? कहा जा रहा है कि सिंध को अंग्रेजों ने कब अपने अधीन कर लिया था? 1840 में, 41 में, 42 में या फिर 43 में। सेशन को शेयर करते जाइए, अभी तक 500 स्टूडेंट भी लाइव नहीं है। जितना हो सके सेशन को शेयर कीजिए आप लोग। बिल्कुल साफ तो दिखाई दे रहा है, अगर प्रश्न आप लोगों को सही दिखाई नहीं दे रहा है तो वीडियो का क्वालिटी थोड़ा सा बढ़ा लीजिए तो आप लोगों को साफ दिखाई देगा, ठीक है। और एक कमेंट अगर बार बार करेंगे तो फिर आपको ब्लॉक कर दिया जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर चार का सही जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी 1843 ईस्वी। ऑप्शन डी जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। अच्छा, ये जो सिंध विजय था ये किसके द्वारा किया गया था? तो इसका श्रेय जाता है चार्ल्स नेपियर को, ठीक है। सिंध विजय चार्ल्स नेपियर के द्वारा किया गया था या सिंध विजय का श्रेय इसी को दिया जाता है। अच्छा, हो सकता है प्रश्न यहां से आप लोगों से यह भी पूछ ले कि उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था, तो लॉर्ड एलनब्रो, ठीक है, लॉर्ड एलनब्रो। लॉर्ड एलनब्रो के समय में सिंध विजय किया गया था। लॉर्ड एलनब्रो 1842 से लेकर के 1842 से 1844 तक इसका शासन रहा था या इसका कार्यकाल रहा था। तो 43 में ही सिंध विजय कर दिया गया था, ठीक है। एलनब्रो के समय में ही 1843 ईस्वी में दास प्रथा का अंत किया गया था, ठीक है। इसी के द्वारा दास प्रथा का अंत किया गया था। कब किया गया था? तो 1843 ईस्वी में, और इसी वर्ष सिंध विजय भी किया गया था, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण किसने किया था? विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण किसने किया था? चालुक्य ने, पल्लव ने, वाकाटक ने या फिर सातवाहनों ने?
बहुत बढ़िया कुंदन। क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा ऑप्शन ए जो कर रहे हैं चालुक्य, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण चालुक्य वंश के द्वारा किया गया था। अच्छा, चालुक्य वंश की चार शाखाएं थी, है ना, चालुक्य वंश की चार शाखाएं थी। एक था वातापी, एक वातापी के चालुक्य थे, इसको वातापी को बादामी का चालुक्य भी कहा जाता है, ठीक है। और इसकी स्थापना जय सिंह के द्वारा की गई थी, ठीक है, राजा जय सिंह के द्वारा किया गया था। दूसरा जो था वो था काठियावाड़, काठियावाड़, काठियावाड़ के चालुक्य। तीसरा जो था वह था कल्याणी के चालुक्य, है ना, कल्याणी के चालुक्य, ठीक है। और इसका, इसकी स्थापना तैलप द्वितीय के द्वारा किया गया था, तैलप द्वितीय के द्वारा किया गया था। वहीं चौथे की अगर हम बात करें तो बेंगी के चालुक्य, बेंगी, बेंगी के चालुक्य, और इसकी स्थापना विष्णुवर्धन के द्वारा किया गया था, विष्णुवर्धन के द्वारा किया गया था। तो चालुक्य वंश चार शाखाओं में बटा हुआ था, ठीक है। हाँ, इसके मूल राज प्रथम थे, मूल राज प्रथम, मूल राज प्रथम ने काठियावाड़ के चालुक्य वंश की स्थापना की थी। भारत में ब्रिटिश राजस्व प्रणाली का निम्नलिखित में से किसने अधिक लाभ प्रदान किया? कहा यह जा रहा है कि भारत में ब्रिटिश राजस्व प्रणाली का निम्नलिखित में से किसने अधिक लाभ प्राप्त किया, ठीक है, अधिक लाभ प्राप्त किया या प्रदान किया। देखिए आपको बता दूं कि अंग्रेजों ने तीन प्रकार के राजस्व प्रणाली ये लेकर के आए थे, ठीक है। भू राजस्व प्रणाली तीन प्रकार के इन्होंने लागू किए थे। एक ये लेकर के आए थे अस्थाई बंदोबस्त, है ना, अस्थाई बंदोबस्त, अस्थाई बंदोबस्त, महालवाड़ी व्यवस्था, महालवाड़ी व्यवस्था, ठीक है, एक महालवाड़ी व्यवस्था था, एक था रैयतवाड़ी व्यवस्था, रैयतवाड़ी व्यवस्था। तीन प्रकार के भूमि कर व्यवस्था ये लेकर के आए थे। अस्थाई बंदोबस्त की अगर हम बात करें तो सत्रह सौ तिरानवे में कर्णवालिस के द्वारा लागू किया गया था, है ना, कर्णवालिस के द्वारा बंगाल में इसको लागू किया गया था, सर्वप्रथम बंगाल में इसको अस्थाई बंदोबस्त को लागू किया गया था, ठीक है। इसके जनक थे sir John Shore, sir John Shore, sir John Shore अस्थाई बंदोबस्त के जनक कहे जाते हैं, ठीक है। अस्थाई बंदोबस्त में भूमि का स्वामी बना दिया गया था जमींदार को, ठीक है, जमींदार को भूमि का स्वामी बना दिया गया था अस्थायी बंदोबस्त में। वहीं महालवाड़ी व्यवस्था पंजाब में ला, लागू की गई थी। महालवाड़ी व्यवस्था पंजाब के क्षेत्र में इसको लागू किया गया था और इसको हॉल्ट मैकेंजी ने लागू किया था। हॉल्ट मैकेंजी, मैकेंजी के द्वारा, या हॉल्ट मैकेंजी इसके जनक कहे जाते हैं महालवाड़ी व्यवस्था के, ठीक है। रैयतवाड़ी व्यवस्था मद्रास और बंबई में लागू किया गया था। मद्रास, बंबई, ठीक है, मद्रास और बंबई इन सब क्षेत्रों में इसको लागू किया गया था, ठीक है। रैयतवाड़ी व्यवस्था के जनक थे मुनरो, इसके जनक थे मुनरो, ठीक है। ये सब क्वेश्चन पूछा जाता है, शायद रैयतवाड़ी व्यवस्था से अभी प्रश्न पूछा गया था सड़सठवीं BPSC में ही, ठीक है। अब रैयतवाड़ी जो व्यवस्था थी इसमें भूमि का मालिक किसान को बना दिया गया था, किसान को। अब कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसने अधिक लाभ प्राप्त किया, तो इसका सही जो आंसर होगा इस प्रश्न में वो होगा ऑप्शन सी, जमींदार, ठीक है, जमींदार। लखनऊ समझौता किनके मध्य हुआ था? लखनऊ समझौता किनके किनके बीच हुआ था? सेशन को शेयर करते जाइए आप लोग। लखनऊ समझौता किनके बीच हुआ था? भारतीय तथा अंग्रेजों के बीच, विधानसभाओं के स्थानों के बारे में, हिंदुओं तथा मुसलमानों के बीच। देखिए इसका सही जो आंसर होगा बाबू ये होगा ऑप्शन बी। लखनऊ समझौता हुआ कब था? 1916 ईस्वी में लखनऊ समझौता हुआ था। इस लखनऊ समझौता में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच, याद रखिएगा कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच मुख्य रूप से समझौता हुआ था। इसी लखनऊ समझौता में याद रखिएगा कि हमारा जो कांग्रेस दो भागों में बट गया था, गरम दल और नरम दल में। 1907 ईस्वी में कांग्रेस सूरत में बट गया था, है ना, जिसको हम सूरत फूट के नाम से जानते हैं, गरम दल और नरम दल में। तो इसी 1916 ईस्वी के लखनऊ समझौता में गरम दल और नरम दल, ठीक है, गरम दल एवं नरम दल का, ठीक है, मिलन हुआ था 1916 ईस्वी में। इसी 1916 ईस्वी में गांधी जी को याद कीजिएगा कि गांधी जी को राजकुमार शुक्ल ने आमंत्रित किया था कि गांधी जी आप आइए चंपारण, वहां पे जो तीन कठिया प्रणाली व्याप्त है, ठीक है, जिसमें 20 कट्ठे में 3 कट्ठे में नील की खेती करने के लिए अनिवार्य कर दिया है किसानों को अंग्रेजों ने, उनकी दुर्दशा को आप देखिए, यहीं पे आमंत्रित किया था। और फिर ये गांधी जी चंपारण में जाते हैं 1917 ईस्वी में और पहला सत्याग्रह भारत में उनका था चंपारण सत्याग्रह, नील उत्पादन के खिलाफ। चलिए, तो इतना चीज जो है वो कम से कम आप लोगों को याद रखना है।
निम्नलिखित में से किसने बंगाल में सरकार के द्वैध प्रणाली समाप्त की? बंगाल में जो द्वैध शासन प्रणाली थी उसको इनमें से किसने समाप्त कर दिया था, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। मैं थोड़ा साइड हो जाता हूं। क्लाइव, कॉर्नवालिस, स्पेंसर या लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग्स। देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं, Lord Warren Hastings. Warren Hastings कब से कब तक रहा था? 1772 से लेकर के 1772 से लेकर के और 1784 ईस्वी तक रहा था। हाँ, हेस्टिंग्स जो है वो भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था, यह भी याद रखना है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल, ठीक है, भारत का पहला governor general Lord Warren Hastings था, ठीक है। बंगाल में द्वैध शासन 1765 से 72 तक रहा था, 1765 से 1772 ईस्वी तक द्वैध प्रणाली बंगाल में रही थी, यह चीज याद रखना है, ठीक है। अच्छा, क्वेश्चन ये भी आप लोगों से बन सकता है कि ये जो द्वैध शासन प्रणाली है ये कब लागू किया गया था और किस संधि के तहत लागू किया गया था। तो हमने आप लोगों को पहले भी बताया है कि एक इलाहाबाद की संधि होती है, इलाहाबाद की संधि 1765 ईस्वी में होती है और इसी के तहत द्वैध शासन लागू कर दिया गया था, ठीक है। अच्छा, कभी-कभी हो सकता है आप लोगों से पूछ ले कि द्वैध शासन प्रणाली को लागू किसके समय में किया गया था, है ना, किसके समय में किया गया था। तो देखिए, बंगाल जैसे प्रांत में 1770 ईस्वी में जब का, काफी ज्यादा अकाल पड़ गया था, है ना, तो उस समय काफी बंगाल में लूट खसोट मच गई थी, पूरे बंगाल में लूट खसोट मच गई थी 1770 का जब अकाल पड़ा था बंगाल में, ठीक है, बंगाल में अकाल पड़ा था। तो प्रांतों में द्वैत शासन, हाँ, एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि प्रांतों में द्वैत शासन आ, किस एक्ट के द्वारा लागू किया गया था, ठीक है। तो प्रांत में जो द्वैत शासन लागू किया गया था वो 1919 के एक्ट के द्वारा लागू किया गया था, 1919 के एक्ट के द्वारा लागू किया गया था, जबकि समाप्त किया गया था, समाप्त किया गया था 1935 के एक्ट के द्वारा, प्रांतों में समाप्त कर दिया गया था। और 1935 के द्वारा कहां लागू कर दिया गया था? केंद्र में लागू कर दिया गया था, है ना, केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली को लागू कर दिया गया था। द्वैत शासन प्रणाली के जनक लियोनिल कार्टिस को कहा जाता है। इसके जनक जो हैं, इनके जनक लियोनिल, लियोनिल कार्टिस, कार्टिस को कहा जाता है। तो ये चीज आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। आगे चलें।
इसमें मैंने आंसर बताया था आप लोगों को, हाँ बता दिया था। क्वेश्चन नंबर नाइन है, स्वशासन आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? स्वशासन आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? एनी बेसेंट, पद्मजा नायडू, कमला देवी चट्टोपाध्याय या राजकुमारी अमृत कौर? बताइए। बहुत ही बढ़िया आप लोगों का आंसर आ रहा है, ऐसे ही आंसर करते जाइए, ऐसे ही आंसर करते जाइए। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा बाबू एनी बेसेंट, ठीक है। स्वशासन आंदोलन के प्रवर्तक एनी बेसेंट थे। इनके द्वारा ही 1916 ईस्वी में होम रूल आंदोलन शुरू किया गया था, ठीक है। होम रूल आंदोलन इन्हीं के द्वारा शुरू किया गया था 1916 ईस्वी में। इनके द्वारा न्यू इंडिया और Commonweal, new India, new India और कॉमनवेल्थ पत्रिका जो है वो निकाला गया था। क्वेश्चन यहां से पूछा जाता है कि न्यू इंडिया और कॉमनवेल्थ किसकी पत्रिका है, तो ये एनी बेसेंट की है, ठीक है। हाँ, इन्हीं के द्वारा, एनी बेसेंट के द्वारा बनारस में एक स्कूल बनाया गया था, ठीक है। बनारस में, बनारस में एक स्कूल की स्थापना इन्हीं के द्वारा की गई थी। अच्छा, इसकी स्थापना कब की थी इन्होंने? तो अठारह ईस्वी में किया था। यही स्कूल आगे चल करके बन गया था बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, जिसका उद्घाटन या जिसके संस्थापक भी कहा जाता है मदन मोहन मालवीय थे, ठीक है। मदन मोहन मालवीय, मदन मोहन मालवीय ने कब किया था? उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में ना, उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में। अच्छा, राजकुमारी अमृत कौर जो हैं ये प्रथम केंद्रीय मंत्री, महिला केंद्रीय मंत्री थी। 1930 में चटगांव के सरकारी शस्त्रागार पर हुए सशस्त्र आक्रमण का नेता कौन था? बताइए। कहा जा रहा है कि 1930 ईस्वी में, यह क्वेश्चन भी लगता है पूछा है अभी bpsc के किसी एग्जाम में। 1930 में चटगांव के सरकारी शस्त्रागार पर हुए सशस्त्र आक्रमण का नेता कौन था? चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, सूर्य सेन या फिर सुखदेव। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी सूर्य सेन। पहला प्रश्न तो आप लोगों से यही बनता है कि चटगांव सरकारी शस्त्रागार पर आक्रमण या लूट जो है वो हुआ कब था? 1930 में हुआ था। किसके नेतृत्व में हुआ था? सूर्य सेन के नेतृत्व में हुआ था। इनको मास्टर दा भी कहा जाता है, याद रखिएगा कि इन्हीं को, सूर्य सेन को मास्टर दा भी कहा जाता है, ठीक है। चंद्रशेखर आजाद की अगर हम बात करें तो इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में, अल्फ्रेड पार्क में अंग्रेजों के साथ इनका मुठभेड़ हुआ था और इन्होंने, इनके पास एक अंतिम गोली बची थी जिससे अपने आप को इन्होंने मार लिया था। कब? 1931 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई थी। इन्होंने एक तरह से आत्महत्या कर ली थी, ठीक है।
सूर्य सेन को फांसी दे दी गई थी इसके लिए। कब दिया गया था? तो 1934 ईस्वी में इनको फांसी दे दी गई थी। सूर्य सेन को 1934 ईस्वी में फांसी दे दी गई थी, ठीक है। अच्छा, भगत सिंह को कब फांसी दी गई थी? तो भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को 1931 ईस्वी में, 23 मार्च 1931 ईस्वी को इनको फांसी दे दी गई थी। भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को एक साथ दी गई थी। हो सकता है प्रश्न आप लोगों से इस तरह से भी पूछे कि राजगुरु, भगत सिंह और सुखदेव या भगत सिंह को फांसी किस लिए दी गई थी? तो इनको सांडर्स हत्या के मामले में फांसी दी गई थी, ठीक है, सांडर्स हत्या के मामले में। जब गांधी इरविन समझौता 1931 में होता है, आप लोगों ने पढ़ा है गांधी इरविन समझौता, गांधी इरविन समझौता, ठीक है, इसको हम दिल्ली समझौता के नाम से भी जानते हैं। इस समझौता में गांधी जी ने इनको बचाने का प्रयास तो किया था, इरविन को गांधी जी ने कहा था कि देखो भाई इरविन, इन्होंने असेंबली में बम तो मारा है लेकिन किसी को नुकसान नहीं हुआ है। इसने कहा कि देखिए जो राजनीतिक बंदी हैं हम उनको सिर्फ छोड़ सकते हैं, इनके ऊपर हत्या का मामला है, सांडर्स के हत्या का मामला है, इसलिए हम इनको नहीं छोड़ सकते हैं। इसके बाद ये जब गांधी जी नहीं बचा पाते हैं भगत सिंह को, तो युवाओं में गांधी जी के प्रति काफ़ी रोष उत्पन्न हो जाता है। गांधी जी को काले झंडे दिखाए जाते हैं, गांधी जी को आ, का काफ़ी ज़्यादा विरोध किया जाता है। चलिए आगे चलते हैं। इल्बर्ट बिल किसके कार्यकाल के दौरान प्रस्तुत किया गया था? इल्बर्ट बिल किसके कार्यकाल के दौरान प्रस्तुत किया गया था, बताइए। कर्जन, मिंटो, लिटन या फिर रिपन। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी जो कर रहे हैं रिपन, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। इल्बर्ट बिल विवाद ये था, इसको लाया गया था अठारह सौ चौरासी ईस्वी में, अठारह सौ चौरासी में। जैसे होता क्या था ना कि भारत में जो भी विवाद होगा उसका निपटारा यहाँ जो भी मतलब जो जज आ, उनके ऊपर जो मुकदमा होगा उसका निपटारा करने के लिए जो भी जज होगा कोर्ट में वो अंग्रेज जज होगा, ठीक है, अंग्रेज जज होगा। अब इसमें क्या हो गया कि कहा गया कि अब भारतीय जज भी जो अंग्रेज कर्मचारी होंगे उनके ऊपर जो भी मुकदमा होगा या जो भी आरोप होंगे उनकी सुनवाई वो कर सकते हैं। इसको लेकर के अंग्रेजों ने विरोध कर दिया, ठीक है। तो इल्बर्ट बिल विवाद यही था जो अठारह सौ चौरासी ईस्वी में लाया गया था, ठीक है।
हाँ चलिए आगे चलते हैं। दिल्ली में पुराना किला के भवनों का निर्माण किया था। कहा जा रहा है कि दिल्ली में पुराना किला के भवनों का निर्माण किया था फिरोज तुगलक ने, इब्राहिम लोदी ने, शेरशाह सूरी ने या फिर बाबर ने। आज बहुत कम लोग नजर आ रहे हैं। मैंने बोला था हजारों हजार की संख्या में आना है और लास्ट टाइम में आप लोगों को बहुत ही बेहतरीन क्लास दे रहा हूं रिवीजन के लिए। देखिए इसका सही आंसर होगा शेरशाह सूरी ने। सूर्यवंश का संस्थापक है शेरशाह सूरी। इसका मकबरा जैसा कि आपको पता है कि रोहतास में है, सासाराम में है, ठीक है, सासाराम में है। इसी ने शेरशाह सूरी ने ही आधुनिक आधुनिक पटना का निर्माण किया और आधुनिक पटना को राजधानी के रूप में परिवर्तित किया था शेरशाह सूरी ने। इसी ने जीटी रोड का निर्माण करवाया था। अभी जो ग्रैंड ट्रंक रोड आप देखते हैं इसका निर्माण शेरशाह सूरी के द्वारा ही किया गया था, ठीक है। चांदी का रुपया सर्वप्रथम इसी ने चलाया था। चांदी का रुपया इसी के द्वारा चलाया गया था। सिकंदरी गज, सिकंदरी गज है ना, इसने हुमायूं के साथ दो तीन युद्ध किए थे, ठीक है, और हुमायूं को खदेड़ दिया था, भारत से खदेड़ दिया था। पुरोगामी अकबर का शेरशाह को ही कहा जाता है, ठीक है। शेरशाह सूरी जो है इसने आ, हाँ कालिंजर युद्ध किया था और ये इसका लास्ट युद्ध था। कालिंजर युद्ध में ही इसकी मृत्यु हो जाती है। कालिंजर युद्ध में इसकी मृत्यु हो जाती है जब एक गोला कालिंजर के किले से टकराता है, वह गोला टकरा करके इसके पास आता है और इसके पास में ही बारूद का ढेर रखा हुआ रहता है, उस पर गिरता है, जिससे झुलस करके और इसकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। तो प्रशासनिक कार्य के लिए शेरशाह सूरी जाना जाता है इतिहास में। मेहरौली में लौह स्तंभ किस राजवंश अवधि के शासन के दौरान बनाया गया था? कहा यह जा रहा है कि मेहरौली का लौह स्तंभ किसके शासन के दौरान बनाया गया था? कुषाण राजवंश, मौर्य, गुप्त या फिर सातवाहन के समय में। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी जो कर रहे हैं गुप्त राजवंश, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। देखिए मेहरौली का लौह स्तंभ जो है यह है दिल्ली में, ये तो आप लोगों को पता ही है कि ये दिल्ली में। और इसकी सबसे बड़ी खास बात यह है कि इसमें लोहे का तो है लेकिन इसमें आज तक जंग नहीं लगी है, ठीक है, इसमें जंग नहीं लगा है मेहरौली का। अच्छा, इसमें मेहरौली का जो लौह स्तंभ है इसमें एक नाम उकेरित है चंद्र, और ऐसा कहा जाता है कि ये नाम है चंद्रगुप्त द्वितीय का, ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय का, जिसको हम चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी कहते हैं। और चंद्रगुप्त द्वितीय ये काफी प्रतापी शासक था गुप्त वंश का, ठीक है, गुप्त वंश का, तो ये चीज याद रखना है। इसके दरबार में बराहमिहिर और कालिदास ये सब रहा करते थे। चलिए आगे चलते हैं। कामसूत्र के लेखक कौन है? कामसूत्र के लेखक कौन है?
विशाखदत्त, वात्स्यायन, वसुबंधु या हेमचंद्र। क्वेश्चन नंबर 14, देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं, वात्स्यायन। जबकि विशाखदत्त के द्वारा मुद्रा राक्षस लिखी गई है, है ना। मुद्रा राक्षस पुस्तक विशाखदत्त के द्वारा लिखी गई है और इस मुद्रा राक्षस से हम लोगों को मौर्य वंश के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। मौर्य वंश के बारे में जानकारी यहाँ से हम लोगों को प्राप्त होती है, ठीक है। हेमचंद्र के द्वारा, हेमचंद्र ने चिंतामणि और भी कई प्रकार के पुस्तकों की रचना की। चिंतामणि, ठीक है, इनकी एक प्रमुख पुस्तकों में से एक है। आगे है, निम्नलिखित में से कौन सी एक किताब मुगल शाही परिवार की एक महिला ने लिखी है? बताइए। मुगल शाही परिवार की एक महिला ने लिखी है, अकबरनामा, बाबरनामा, हुमायूंनामा या फिर बादशाहनामा। बताइए, आंसर कीजिए। एक महिला के द्वारा रचित यह पुस्तक है। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी जो आप कर रहे हैं, हुमायूं नामा। किसके द्वारा लिखा गया है? ये लिखा गया है गुलबदन बेगम के द्वारा, ठीक है, गुलबदन बेगम के द्वारा। गुलबदन बेगम ये बाबर की पुत्री थी, बाबर की पुत्री, है ना। गुलबदन बेगम आ, बाबर की पुत्री थी और हुमायूं की बहन थी, तो ये चीज याद रखना है। बाबरनामा जो है ये बाबर की आत्मकथा है, बाबर, बाबर की आत्मकथा है, बाबर की आत्मकथा है ये, ठीक है। इसी को तुजुके बाबरी कहा जाता है, याद रखिएगा। बादशाहनामा हमीद लाहौरी के द्वारा लिखा गया है, अहमद हमीद लाहौरी, इसके द्वारा बादशाहनामा की रचना की गई है, ठीक है। अकबरनामा अबुल फजल के द्वारा लिखा गया है, अबुल फजल के द्वारा लिखा गया है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन एक सही सुमेलित नहीं है यह कहा जा रहा है, पूछा जा रहा है। कर्पूर मंजरी, हर्ष, मालविका अग्निमित्रम, कालिदास, मुद्रा राक्षस, विशाखदत्त, सौंदरानंद, अश्वघोष। देखिए बाबू, यहां पर ऑप्शन ए देखिए, कर्पूर मंजरी की अगर हम बात करें तो क्या ये हर्ष के द्वारा रचित है? कर्पूर मंजरी राजशेखर द्वारा लिखा हुआ है, ठीक है, ये राजशेखर द्वारा राजशेखर द्वारा इसकी रचना की गई थी, ठीक है। मालविका अग्निमित्रम की रचना कालिदास द्वारा, मुद्रा राक्षस विशाखदत्त द्वारा और सौंदरानंद अश्वघोष के द्वारा। अच्छा, मालविका अग्निमित्रम जो है ये जो लिखा गया है मालविका अग्निमित्रम कालिदास द्वारा, इसमें मालविका और अग्निमित्र की प्रेम कहानी लिखी हुई है, ठीक है, प्रेम कहानी।
वे राष्ट्रीय नेता कौन थे जो 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे? क्वेश्चन नंबर 17 कहा जा रहा है कि वे राष्ट्रीय नेता कौन थे जो 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष निर्वाचित हुए? मोतीलाल नेहरू, सी आर दास, वल्लभ भाई पटेल या फिर विट्ठल भाई पटेल। बताइए बाबू। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी विट्ठल भाई पटेल। याद कीजिए, जब गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था तो असहयोग आंदोलन स्थगित करने के उपरांत दो नेता सी आर दास और मोतीलाल नेहरू, है ना, सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने मिलकर के और स्वराज पार्टी की स्थापना की थी, है ना। स्वराज पार्टी कब स्थापित की गई थी? 1923 ईस्वी में इसकी स्थापना की थी। और इनका मेन उद्देश्य यही था कि हम सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में जाना चाहते हैं, ठीक है। और कांग्रेस इसका विरोध कर रही थी कि नहीं नहीं, तो इसीलिए इन लोगों ने अलग पार्टी बनाई थी, स्वराज पार्टी, और इसी के नेता थे विट्ठल भाई पटेल। और स्वराज पार्टी की एक कहें तो उपलब्धता, बहुत बड़ी उपलब्धता थी ये, ठीक है। रॉलेट एक्ट 1919 किसके काल में लागू किया गया था? क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 18 है, रॉलेट एक्ट 1919 किसके काल में लागू किया गया था? Lord Chelmsford, Lord William Bentinck या लॉर्ड मिंटो या फिर लॉर्ड बेंटिक? बताइए। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए जो कर रहे हैं लॉर्ड चेम्सफोर्ड, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। रॉलेट एक्ट 1919 में लाया गया था। अच्छा, इसके पीछे उद्देश्य क्या था? तो इसके पीछे उद्देश्य यह था कि रॉलेट एक्ट लाने के पीछे उद्देश्य यह था कि भारत में जो राष्ट्रवाद की भावना उत्पन्न हो रही है या जितने जो आंदोलन हो रहे हैं इनको रोकने के लिए यह एक्ट लाया गया था। इस एक्ट के तहत यह व्यवस्था की गई थी कि किसी भी व्यक्ति को अगर उस पर शक होता है थोड़ा सा भी तो उसको आप जेल में डाल सकते हैं। कोई भी दो चार पांच लोग अगर इकट्ठा होकर के किसी भी मुद्दे पर अगर बात कर रहे हैं तो उनको पुलिस गिरफ्तार कर सकती है। इसको काला कानून कहा गया था, ठीक है, इसी को काला कानून कहा गया था। बिना वकील बिना दलील का कानून इसी को कहा गया था, ठीक है। और जब तक चाहे सरकार बंदी बना करके इनको रख सकती है, ठीक है। तो गांधी जी के द्वारा भी इसका आह्वान किया गया था। और इसी एक्ट के विरोध में दो नेता पंजाब के थे, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू, सैफुद्दीन किचलू, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू, है ना, और डॉक्टर सत्यपाल, ये भी इसका विरोध कर रहे थे। तो इन दो नेताओं को गिरफ्तार करके और जेल में डाल दिया गया था। तब पंजाब के लोगों ने इनके गिरफ्तारी के विरोध में जलियांवाला बाग में ये इकट्ठा हुए थे पंजाब के लोग, ठीक है, जलियांवाला बाग में। यहीं पर फिर इनके ऊपर गोलियां चला दी गई थी, गोलियां बरसा दी गई थी, ठीक है। तो इसी को जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा जाता है, जो कि 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। 13 अप्रैल 1919 को हुआ था, जिसमें हजारों लोगों की मौत हो गई थी। लिच्छवी दौहित्र किसे कहते हैं? लिच्छवी दौहित्र किसे कहते हैं? देखिए, लिच्छवी दौहित्र का मतलब सबसे पहले समझिए। लिच्छवी दौहित्र कहने का मतलब लिच्छवी की पुत्री का पुत्र, ठीक है, लिच्छवी की पुत्री का पुत्र किसको कहा गया है? चंद्रगुप्त प्रथम को, स्कंदगुप्त को, कुमारगुप्त को या फिर समुद्रगुप्त को? आंसर कीजिए बाबू। देखिए, इसका सही जो आंसर होगा वो होगा जो भी ऑप्शन डी कर रहे हैं समुद्रगुप्त, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। देखिए, हुआ क्या था कि चंद्रगुप्त प्रथम जो थे, चंद्रगुप्त प्रथम, इनका विवाह हुआ था लिच्छवी राजकुमारी के साथ, ठीक है, लिच्छवी राजकुमारी, लिच्छवी राजकुमारी के साथ इनका चंद्रगुप्त प्रथम का विवाह हुआ था। और गुप्त वंश से इसमें काफी प्रतिष्ठा हुई थी, काफी प्रतिष्ठा प्राप्त हुई थी। तो <clears throat> चंद्रगुप्त प्रथम ही थे जिन्होंने आ, नहीं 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 इन्होंने गुप्त संवत चलाया था, गुप्त संवत, बिल्कुल गुप्त संवत इन्हीं के द्वारा चलाया गया था। समुद्रगुप्त काफी महान शासक और काफी प्रतापी शासक था। इसके बारे में कहा ऐसा जाता है, भारत का नेपोलियन इसी को कहा जाता है। इसलिए भारत का नेपोलियन इसको कहा जाता है क्योंकि इसने अपने तलवार के दम पर, तलवार के बल पर भारत के कई राजवंश को अपने अधीन कर लिया था, जीत लिया था। इसीलिए समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। इसके सिक्कों पर इसको बीना बजाते हुए दिखाया गया है। इसने छह प्रकार के, इसने छह प्रकार के सिक्के जारी किए थे, छह प्रकार की मुद्रा, ठीक है, इसने छह प्रकार की मुद्रा जारी की थी, जिसमें एक बीना वादन की भी मुद्रा थी, गरुड़ प्रकार की मुद्रा थी, ठीक है। तो छह प्रकार की मुद्रा इसके द्वारा जारी की गई थी। वही हम अगर बात करें स्कंदगुप्त की, तो सुदर्शन झील का निर्माण स्कंदगुप्त ने किया था, रिपेयरिंग करवाया था इसने, ठीक है। सुदर्शन झील का पुनरुद्धार स्कंदगुप्त के द्वारा किया गया था। अगर कुमारगुप्त की बात करें तो नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण, ठीक है, नालंदा विश्वविद्यालय, नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण कुमारगुप्त प्रथम के द्वारा किया गया था। तो ये सब चीजें याद रखनी है। श्रीगुप्त जो थे वो गुप्त वंश के संस्थापक थे, ठीक है।
निम्नलिखित में से कौन सा एक समाचार पत्र पंडित मदन मोहन मालवीय द्वारा 1909 में प्रारंभ किया गया था? 1909 ईस्वी में पंडित मदन मोहन मालवीय के द्वारा कौन सा एक समाचार पत्र शुरू किया गया था? फ्री इंडिया, नवभारत, इंडिपेंडेंट या फिर लीडर? बताइए बाबू। देखिए इसका सही जो आंसर होगा वह होगा ऑप्शन डी, जो भी कर रहे हैं लीडर, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। इसके अलावा Hindustan, Indian Union, Hindustan, Indian Union, Indian Union, ठीक है, इन्हीं के द्वारा निकाला गया था, ठीक है। अभ्युदय, ये सब समाचार पत्र, अभ्युदय भी इन्हीं का था, अभ्युदय, अभ्युदय, ठीक है, अभ्युदय इन्हीं का था। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से किसने 1936 में इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना की? इनमें से कौन से शासक हैं जिन्होंने इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना की थी? अंबेडकर, एम सी राजा, जगजीवन राम या फिर जयप्रकाश नारायण। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए जो कर रहे हैं भीमराव अंबेडकर, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। अच्छा, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना कब की गई थी? यहीं पर लिखा हुआ है 1936 ईस्वी में इनके द्वारा इसकी स्थापना की जाती है, ठीक है। अच्छा, इसका नाम बदल करके फिर इन्होंने शेड्यूल कास्ट फेडरेशन कर दिया था, ठीक है, शेड्यूल कास्ट फेडरेशन, इसी का नाम बदल करके और फिर अंबेडकर जी ने कर दिया था, ठीक है। नेक्स्ट है, अप्रैल 1936 में कांग्रेस के लखनऊ सत्र में अखिल भारतीय किसान सभा, ध्यान दीजिएगा, अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना के समय निम्नलिखित में से कौन इसका प्रथम अध्यक्ष चुना गया था? ध्यान दीजिएगा, पहला तो कहा यह जा रहा है कि 1936 ईस्वी में, अप्रैल 1936 ईस्वी में कांग्रेस में लखनऊ में इसकी स्थापना होती है, अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना होती है, कई बार आप लोगों को बता चुका हूं, ठीक है। अब कहा यह जा रहा है कि इसका प्रथम अध्यक्ष किसको चुना गया था? तो स्वामी सहजानंद सरस्वती को इसका पहला अध्यक्ष चुना गया था। ऑप्शन सी जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, आंध्र प्रदेश किसान आंदोलन के एक नेता थे जिनका नाम था एन जी रंगा, ठीक है, एन जी रंगा, इन्हीं को बनाया गया था सचिव, इनको सचिव, ये आंध्र प्रदेश में किसानों का नेतृत्व कर रहे थे, इनको सचिव बनाया गया था। नेहरू जी ने भी इसको, इसको संबोधित किया था, ठीक है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो संयुक्त प्रांतीय किसान सभा की स्थापना 1918 में की गई थी। 1918 में संयुक्त प्रांतीय किसान सभा की स्थापना की गई थी। किसान सभा की स्थापना की गई। देखिए, किसान सभा से दो तीन टाइप से प्रश्न पूछे जाते हैं और हम लोग कंफ्यूज करके गलत भी कर जाते हैं, ठीक है। 1928 में आंध्र प्रांतीय किसान सभा की स्थापना की गई थी। 1928 में आंध्र प्रांतीय किसान सभा की स्थापना 1928 ईस्वी में की गई थी। उन्नीस सौ उनतीस में बिहार किसान सभा की स्थापना की गई थी। उन्नीस सौ उनतीस में बिहार किसान सभा की स्थापना, और इसमें भी मुख्य भूमिका जो है वो स्वामी सहजानंद सरस्वती का ही था उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, ठीक है। निम्नलिखित में से किसने भारत के बाहर इंग्लैंड में क्रांतिकारी गतिविधियों के एक आरंभिक केंद्र के रूप में इंडियन होम रूल सोसाइटी की शुरुआत की? क्वेश्चन नंबर तेईस। भिकाजी कामा, दादा भाई नौरोजी, रास बिहारी बोस या श्यामजी कृष्ण वर्मा। क्वेश्चन नंबर 23। देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी जो कर रहे हैं श्यामजी कृष्ण वर्मा, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। कब किया था? तो फरवरी 1905 ईस्वी में, फरवरी 1905 ईस्वी में। इसको इंडिया हाउस के नाम से भी जाना जाता है, इंडिया हाउस, इसको इंडिया हाउस के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। यहां से एक समाचार पत्र सोशियोलॉजिस्ट का प्रकाशन किया गया था, सोशियोलॉजिस्ट, ठीक है, इसका प्रकाशन यहीं से किया गया था। यह जो है एक समाचार पत्र था, समाचार पत्र था, ठीक है। आगे चलते हैं बाबू, आगे है 1906 ईस्वी में स्वराज को राष्ट्रीय आंदोलन का लक्ष्य घोषित करने वाला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन था? देखिए, अगर आप लोगों को याद है कि 1906 ईस्वी में कहां पर आ, इसकी आ, आ, इसका असेंबली जो है वो आयोजित किया गया था कांग्रेस का, ठीक है। तो और उसके अध्यक्ष कौन थे? देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी 1906 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी जी थे, ठीक है। यह अधिवेशन कहां पर हुआ था? तो यह अधिवेशन हुआ था कलकत्ता में, 1906 ईस्वी में होता है, ठीक है, 1906 ईस्वी में, जिसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया जाता है। इसमें स्वदेशी प्रस्ताव को याद रखिएगा कि इसमें स्वदेशी प्रस्ताव को रखा गया था और पारित भी कर दिया गया था, ठीक है। इसी में स्वराज की मांग की गई थी, इसी में स्वराज की मांग सर्वप्रथम दादा भाई नौरोजी जी ने किया था, ठीक है।
धन निष्कासन का सिद्धांत भी दादा भाई नौरोजी जी ने ही दिया है, याद रखिएगा। धन निष्कासन का सिद्धांत, धन निष्कासन का सिद्धांत भी दादा भाई नौरोजी जी के द्वारा ही दिया गया था। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से किसके विरुद्ध महात्मा गांधी का सत्याग्रह के लिए आह्वान उनका अखिल भारतीय संघर्ष के नेतृत्व का सर्वप्रथम प्रयास था? Question number 25, public safety bill, Rowlatt act 1919 का भारत सरकार अधिनियम या ट्रेड विवाद अधिनियम। देखिए इसका सही आंसर होगा रॉलेट एक्ट, ठीक है, ऑप्शन बी रॉलेट एक्ट अभी जस्ट हमने बताया, रॉलेट एक्ट 1919 में, है ना। हड़प्पा संस्कृति में किस प्रकार की मुहरें सर्वाधिक लोकप्रिय थी? क्वेश्चन नंबर 26। सेशन को शेयर करते जाइए और लाइक भी करते जाइए। हड़प्पा संस्कृति में किस प्रकार की मुहरें सर्वाधिक लोकप्रिय थी? देखिए हड़प्पा के मुहरों से हम लोगों को बहुत सी चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो इसका सही जो आंसर होगा बाबू वो होगा ऑप्शन डी। और यहाँ की ज़्यादातर जो मुहरें थी वो सेलखड़ी की बनी हुई थी। किस किसकी बनी हुई थी? सेलखड़ी की बनी हुई थी। चौकोर प्रकार की मुद्राएं हम लोगों को प्राप्त हुई है, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है, इसलिए जाना जाता है क्योंकि हड़प्पा जो स्थल है वो सर्वप्रथम हम लोगों ने खोजा था, इसलिए इसको हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो सिंधु नदी के किनारे विकसित थी, इसलिए हम इसको सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं। अच्छा, सिंधु घाटी सभ्यता में कौन सा धातु है जिसका अभाव है? तो लोहे का साक्ष्य नहीं मिला है, है ना, लोहे का साक्ष्य नहीं प्राप्त हुआ है सिंधु घाटी सभ्यता से भी नहीं। लोहे का साक्ष्य हम लोगों को कब प्राप्त हुआ है बाबू? तो लोहे का साक्ष्य हम लोगों को उत्तर वैदिक काल में मिला है। याद रखिएगा, वैदिक काल को भी हमने दो भागों में बांटा था। जब आर्यों का आगमन हुआ था तो उस समय से आगे के कालखंड को हमने वैदिक कालखंड कहा, क्योंकि उन्होंने आकर के और वेदों का निर्माण किया था। सर्वप्रथम ऋग्वेद का निर्माण किया गया था, सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद था। तो इसीलिए जिस समय से लेकर के और जिस समय तक ऋग्वेद का निर्माण कार्य पूरा हुआ, स्टार्टिंग से लेकर के पूरा तक, तो उस समय के कालखंड को ऋग्वैदिक काल कहा गया और उसके बाद के समय को उत्तर वैदिक काल कहा गया। तो ऋग्वैदिक काल तक भी नहीं, उत्तर वैदिक काल में हम लोगों को लोहे का साक्ष्य प्राप्त हुआ है, ठीक है। संगम ग्रंथ तोलकापियम किस विषय पर आधारित है, बताइए। कहा यह जा रहा है कि संगम ग्रंथ तोलकापियम किस विषय पर आधारित है? क्या यह एक खगोल विद्या है, व्याकरण है, संगीत है या फिर औषधि है? औषधि पर आधारित है।
देखिए इसका सही आंसर है ये एक व्याकरण है, ठीक है, ये एक व्याकरण है। इसकी रचना अगस्त्य ऋषि के आ, एक शिष्य के द्वारा ही किया गया था जिनका नाम था तोलकापियर। तोलकापियर ने इसकी रचना की, तोलकापियर ने इसकी रचना की थी। निम्नलिखित में से किसने तुरुसक दंड लगाया था? बात यह आती है कि ये तुरुसक दंड आखिर था क्या, है ना, तुरुसक दंड क्या था? देखिए तुरुसक दंड की अगर हम लोग बात करें तो ये एक प्रकार का कर था, ठीक है, और ये जो कर था, ये जो टैक्स था, ये मुसलमान के ऊपर लगाया गया था। मुसलमानों के ऊपर लगाया गया एक प्रकार का कर था तुरुसक दंड। अब बात आती है, कहा यह जा रहा है कि किसने ये लगाया था, तो ये लगाया था गहड़वाल शासकों ने, ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा, गहड़वाल शासकों ने ये लगाया था, ठीक है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित है? इन युग्मों में से कौन सही सुमेलित है? अलबरूनी, रज्मनामा, हसन निजामी, तारीख हिंद, बरनी, तबकाते नासिरी, अमीर खुसरो, तुगलकनामा। इनमें बताइए कि सही सुमेलित कौन है? बहुत बढ़िया आप लोगों का आंसर आ रहा है। देखिए बाबू, क्वेश्चन नंबर 29 का सही जो आंसर होगा वो ऑप्शन डी अगर आप कर रहे हैं तो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं, अमीर खुसरो तुगलकनामा। तुगलकनामा की रचना किसके द्वारा की गई? अमीर खुसरो के द्वारा की गई थी, ठीक है। ये खुसरो की अंतिम ऐतिहासिक रचना थी, ठीक है। अच्छा, ये रज्मनामा क्या है? तो रज्मनामा जो है वो महाभारत है बाबू, और महाभारत का फारसी में अनुवाद करके और उसका टाइटल कर दिया गया था रज्मनामा, ठीक है। रज्मनामा किसने किया था? किसने किया था? बदायूनी ने, ठीक है, फैजी और बदायूनी, लिखें फैजी और बदायूनी ने। किसके कहने पर किया था? तो अकबर के कहने पर महाभारत का अनुवाद रज्मनामा के नाम से किया गया था, ठीक है, फारसी भाषा में किया गया था। अच्छा, यहां पे बात आती है तारीख हिंद की, है ना। तारीख हिंद नामक पुस्तक जो है ये भी अल बरूनी के द्वारा लिखा गया था। अल बरूनी, अल बरूनी के द्वारा तारीख हिंद की रचना की गई थी। तबकाते नासिरी की अगर हम बात करें तो मिन्हाज उस सिराज के द्वारा, मिन्हाज ए सिराज के द्वारा इसकी रचना की गई थी। चलिए आगे चलते हैं।
सोंधर शब्द का प्रयोग किसानों के दिए जाने वाले ऋण के रूप में किसके समय में हुआ? क्वेश्चन नंबर तीस। कहा जा रहा है कि सोंधर शब्द का प्रयोग किसानों को दिए जाने वाले ऋण के रूप में किसके समय में हुआ था? बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद तुगलक या फिरोज तुगलक? देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी जो कर रहे हैं मोहम्मद तुगलक, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक ने दीवाने को ही एक विभाग बनाया था, इसी ने दीवान ए कोही एक विभाग बनाया था। दीवान ए कोही एक विभाग इसी के द्वारा बनाया गया था। और पता है दीवान ए कोही विभाग के द्वारा क्या किया गया था? इसका मेन काम था भूमि के कार्य को देखना और भूमि पर वैज्ञानिक तरीके से खेती करना। जिस प्रकार से अभी हम वैज्ञानिक तरीके से खेती को प्रमोट कर रहे हैं, उसी प्रकार से इसने मोहम्मद तुगलक ने किया था। एक विभाग की स्थापना की थी जिसका मेन उद्देश्य था कि भूमि पर ज़्यादा से ज़्यादा उपज हो, इसलिए वैज्ञानिक तरीके से इसने खेती करने के लिए लोगों को प्रोत्साहित किया था। और इसके लिए इसने सत्तर लाख टंके के बराबर कृषि ऋण लोगों को दिया था कि भाई लो, तुम लोग ऋण लो और अच्छे से खेती करो। ठीक है, निम्न में से कौन सा विकल्प बिहार के सर्वाधिक लिंगानुपात वाले जिलों के समूह को व्यक्त करता है? यहां पर कहा जा रहा है कि सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है, सबसे ज्यादा लिंगानुपात कहाँ है, इसके बाद कहाँ है, इसके बाद कहाँ है, ऐसे आप लोगों को बताना है। देखिए जनगणना से क्वेश्चन bpsc में आता ही है। देखिए बाबू इसका सही आंसर होगा, यहां पे कहा जा रहा है कि निम्न विकल्प में कौन सा बिहार के सर्वाधिक लिंगानुपात वाले जिले को के समूह को व्यक्त करता है। देखिए इसका सही जो आंसर होगा वह होगा ऑप्शन ए गोपालगंज, सिवान, सारण, किशन, किशनगंज होगा। किशनगंज, टाइपिंग मिस्टेक है, किशनगंज, ठीक है, किशनगंज और इसके बाद नवादा। सबसे ज्यादा लिंगानुपात वाला जिला जो है वह है कौन सा है? गोपालगंज है। ठीक है, गोपालगंज कितना है बाबू? एक हजार इक्कीस है। कहने का मतलब यह हुआ कि एक हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या एक हजार इक्कीस है यहां पर गोपालगंज में। ठीक है, तो गोपालगंज सबसे ऊपर है। वहीं अगर हम बात करें सिवान की तो नौ सौ अट्ठासी है, नौ सौ अट्ठासी है ना, सिवान का नौ सौ अट्ठासी है। इसके अलावा सारण का नौ सौ चौवन है, नौ सौ चौवन है सारण का। किशनगंज की बात करें तो नौ सौ पचास है, नौ सौ पचास है और वहीं नवादा नौ सौ उनचालीस है, नौ सौ उनचालीस है।
भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विधानमंडल की सदस्यता के लिए योग्यताएं निर्धारित करता है? अच्छा ये बताइए तो कि भारत का लिंगानुपात कितना है? भारत का लिंगानुपात 943 है ना? भारत का लिंगानुपात कितना है? और बिहार का लिंगानुपात भी बताना है। ओवरऑल बिहार का लिंगानुपात कितना है? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विधानमंडल की सदस्यता के लिए योग्यताएं निर्धारित करता है? क्वेश्चन नंबर 32, देखिए इसका सही आंसर होगा आर्टिकल अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे, ठीक है, एक सौ इक्यानवे। नालंदा में स्थित बड़ा गांव का पता किसने लगाया था? मतलब नालंदा महाविहार का पता किसने लगाया था, यह प्रश्न पूछा जा रहा है। आप लोग लगता है आज सेशन को शेयर नहीं किए हैं, इसीलिए अभी 500 बच्चे भी लाइव नहीं दिख रहे हैं। देखिए बाबू इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कनिंघम, ठीक है, कनिंघम ने बड़ा गांव नालंदा महाविहार का पता कनिंघम ने लगाया था, ठीक है। महावीर एवं बुद्ध दोनों ने किसके शासन काल में उपदेश दिए? महावीर स्वामी जो कि जैन धर्म से संबंधित थे और बुद्ध बौद्ध धर्म से, दोनों ने किसके शासनकाल में उपदेश दिए थे? अजातशत्रु, बिंबिसार, नंदीवर्धन या फिर उदयन? बताइए। क्वेश्चन नंबर 34, इसका सही जो आंसर होगा बाबू वह होगा ऑप्शन बी बिंबिसार के समय में, है ना। बिंबिसार किस वंश का शासक था? बिंबिसार किस वंश का शासक था? जल्दी से बताइए। बिंबिसार ने बुद्ध के निवास के लिए बेलुवन नामक बिहार दान में दिया था, ठीक है, बेलुवन नामक बिहार जो है वो इसने दान में दिया था। चेटक की पुत्री से इसका विवाह हुआ था, चेटक की आ, हाँ जल्दी से बताइए बिंबिसार किस वंश से संबंधित था? क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, हर्यक वंश, हर्यक वंश का शासक था बिंबिसार, बहुत बढ़िया। अच्छा उदयन जो था, ये यहां से क्वेश्चन कभी कभी पूछ लेता है। उदयन ने पाटलिपुत्र को बसाया था, है ना, पाटलिपुत्र को गंगा और सोन के संगम पर बसाया था और इसी ने सर्वप्रथम पाटलिपुत्र को राजधानी भी बनाई थी उदयन ने। निम्न में से बिहार के किस क्षेत्र में नोनिया विद्रोह हुआ था? बिहार के किस क्षेत्र में नोनिया विद्रोह हुआ था बताइए? हाजीपुर में, तिरहुत में, सारण में या इनमें से सभी? क्वेश्चन नंबर 35, देखिए इसका सही आंसर होगा इनमें से सभी। बात आती है कि ये नोनिया विद्रोह क्यों हुआ था। मैंने पहले भी नोनिया विद्रोह के बारे में चर्चा की थी कि नोनिया विद्रोह के पीछे कारण था सोरे का उत्पादन। सोरे का उत्पादन, यहाँ पर पोटेशियम नाइट्रेट जिसको सोरा कहा जाता है, ये विस्फोटक बनाने के काम में आता था और बिहार में इसका बहुत बड़ा, बड़े पैमाने पर उत्पादन होता था। अंग्रेज यहाँ पर जब आए तो अंग्रेजों ने इसके उत्पादन पर एकाधिकार कर लिया था और बहुत कम रकम में यहाँ से ये खरीद लेते थे, ठीक है, सोरा खरीद लेते थे। फ्रांसीसियों ने और अलग-अलग कंपनियों ने नोनिया जाति के, ये नोनिया जो है एक प्रकार की जाति थी, ठीक है, नोनिया जाति को कहा कि अगर तुम हमको बेचोगे तो हम ज़्यादा पैसे देंगे। ये चुपके से व्यापार करने लगे। जब अंग्रेजों को पता चला इसके बारे में तो अंग्रेजों ने इनको दबाने का प्रयास किया, तो इसीलिए नोनिया लोगों ने विद्रोह कर दिया था। इसी को इतिहास में नोनिया विद्रोह के नाम से जाना जाता है, ठीक है। बिहार में बहावियों ने किस नेता के नेतृत्व तले अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान अंग्रेजों से सशस्त्र संघर्ष किया था? बहुत बढ़िया आंसर आ रहा है आप लोगों का। इसका सही जो आंसर है वह होगा ऑप्शन बी, इनायत अली, ठीक है। बिहार में अठारह सौ सत्तावन का महाविद्रोह 12 जून को शुरू हुआ था। अठारह सौ सत्तावन का की क्रांति जो है वो कब शुरू हुई थी बिहार में बाबू? 12 जून को। कहाँ से शुरू हुई थी? तो देवघर में एक जगह है रोहिणी, ठीक है, रोहिणी। वर्तमान में ये अब चला गया है झारखंड में, लेकिन उस समय बिहार में ही था। तो रोहिणी छावनी से, रोहिणी छा-, छावनी के सिपाहियों ने सर्वप्रथम बिहार में विद्रोह किया था, ठीक है। बिहार में बहावी आंदोलन की बागडोर विलायत अली के हाथों में थी और इनकी मृत्यु के बाद जो है वो फिर इलायत अली के हाथ में आ गई थी, इनायत अली के हाथ में आ गई थी, ठीक है। निम्न में से किसे बिहार विधानसभा का प्रथम अस्थायी अध्यक्ष होने का गौरव मिला? प्रथम गौरव मिला। कहा जा रहा है कि निम्न में से किसे बिहार विधानसभा का प्रथम अस्थायी अध्यक्ष होने का प्रथम गौरव मिला? 37। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी जो कर रहे हैं श्री राम दयालु सिंह, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं ऑप्शन बी, ठीक है। 12 दिसंबर 1911 को जॉर्ज पंचम ने दिल्ली में, अ, दिल्ली और बिहार उड़ीसा को अलग प्रांत बनाने की घोषणा कर दी थी, ठीक है। और 22 मार्च 1912 को दि-, अ, बिहार को अलग प्रांत के रूप में घोषणा किया गया था, ठीक है। और विधिवत रूप से 1 अप्रैल 1912 को बिहार को बंगाल प्रांत से अलग कर दिया गया था।
स्वतंत्र भारत में बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी का पहला अध्यक्ष किसे बनाया गया था? स्वतंत्र भारत की यहाँ पर बात हो रही है, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद का समय। स्वतंत्र भारत में बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी का पहला अध्यक्ष किनको बनाया गया था? थर्टी एट। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, महामाया प्रसाद जो कर रहे हैं बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। ठीक है, चौदह अगस्त की रात को बिहार के प्रथम राज्यपाल के रूप में जयराम दास दौलतराम, ठीक है, श्री कृष्ण सिंह मुख्यमंत्री के रूप में, ठीक है, पहले मुख्यमंत्री बने थे और महामाया प्रसाद को अध्यक्ष बनाया गया था, पहला अध्यक्ष बनाया गया था। ठीक है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, जयप्रकाश नारायण ने स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान भारत में आजाद दस्ते का गठन किया। दूसरा है, 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण नैनी जेल से फरार होकर नेपाल पहुंचे। तीसरा है, जयप्रकाश नारायण की स्मृति में 1 अप्रैल 1942 को पहली बार जयप्रकाश दिवस मनाया गया था। कौन सा कथन है असत्य कथन का चुनाव करना है, गलत कथन का चुनाव करना है? गलत, ध्यान दीजिएगा, यहां पर आपको गलत कथन का चुनाव करना है बाबू। अभी तक हम लोग 1000 लाइक को भी टारगेट नहीं कर पाए, मतलब पूरा नहीं कर पाए, टारगेट तो है लेकिन पूरा नहीं कर पाए। क्वेश्चन नंबर 39, देखिए बाबू, यहाँ पे अगर ध्यान दिया जाए तो क्या ऑप्शन ए जो है, यहाँ पे पहला जो है, क्या आपको सही लग रहा है? ये गलत है, है ना, ये गलत है। तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, क्योंकि ये नैनी जेल से फरार नहीं हुए थे। ये कहाँ से फरार हुए थे? हजारीबाग से फरार हुए थे। ठीक है, हजारीबाग से ये फरार हुए थे। 1 अप्रैल 1942 को पहली बार जयप्रकाश दिवस मनाया गया था। 1 अप्रैल 1966 को मनाया गया था बाबू, 1 अप्रैल 1966 को मनाया गया था। ठीक है, और स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान नहीं, यहाँ पे भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 1942 ईस्वी में, ठीक है, आजाद दस्ते का गठन इन्होंने नेपाल की तराई में जाकर के किया था। ठीक है, तो यहाँ पे सभी कथन जो है वो गलत हैं। बिहार में नमक सत्याग्रह की शुरुआत निम्न में से किस जिले में हुई थी? नमक सत्याग्रह की शुरुआत गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन, नमक सत्याग्रह के बाद जो है इन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था 1930 ईस्वी में, है ना। तो गांधी जी के आह्वान पर देश के अलग अलग कोने में जहां से भी हो सके नमक बना करके और नमक कानून का उल्लंघन किया जा रहा था। जहां पर समुद्र तट था वहां तो आसानी से लोग नमक बना ले रहे थे, लेकिन जहां पर समुद्र तट नहीं था वहां पर फिर कैसे करें, तो उसमें से एक बिहार भी है जो लैंडलॉक है, चारों ओर से भूमि से घिरा हुआ है। तो बिहार के लोगों ने बिहार की जो नमकीन मिट्टी है उसी को पानी में घोल करके और फिर उससे नमक बना रहे थे और नमक कानून को भंग कर रहे थे। तो कहा जा रहा है कि नमक सत्याग्रह की शुरुआत बिहार में कहां पर हुई थी? तो देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, चंपारण में सर्वप्रथम हुई थी। ठीक है, चंपारण में 1930 में। किसके नेतृत्व में हुआ था बाबू? तो राजेंद्र प्रसाद के नेतृत्व में। ठीक है, बिहार से राजेंद्र प्रसाद के नेतृत्व में हुआ था। इसके बाद नखासपीठ सोलह अप्रैल 1930 को नखास नखासपिंड को चुना गया था नमक कानून भंग करने के लिए। ठीक है, पटना में ये जगह है, पटना में। मार्च 1946 के चुनाव में बिहार विधानमंडल में कांग्रेस को कुल कितने सीटें प्राप्त हुई थी? क्वेश्चन नंबर 41। कहा जा रहा है कि मार्च 1946 के चुनाव में बिहार विधानमंडल में कांग्रेस को कुल कितने सीटें प्राप्त हुई थी? बहुत बढ़िया। देखिए बाबू, इसका सही जो आंसर होगा वह होगा अंठानवे सीटें प्राप्त हुई थी। मार्च 1946 के चुनाव में बिहार विधानसभा की कुल एक सौ बावन सीटों में से कुल जो है एक सौ बावन सीटें थीं और उसमें से कांग्रेस को अंठानवे सीटें प्राप्त हुई थी और मुस्लिम लीग को चौंतीस सीटें प्राप्त हुई थी। मुस्लिम लीग को कितनी सीटें प्राप्त हुई थी? चौंतीस सीटें इनको प्राप्त हुई थी। ठीक है, मोमिन को पांच सीटें प्राप्त हुई थी। पांच जो है मोमिन को पांच सीटें प्राप्त हुई थी। आदिवासियों को तीन सीटें प्राप्त हुई थी। तीन सीट जो है वो आदिवासी को प्राप्त हुआ था। ठीक है, बारह सीटें जो है वो निर्दलीय लोगों ने जीता था, निर्दलीय बारह लोगों ने जीता था। ठीक है, ब्रिटिश हुकूमत के विरोध में बिहार में पहली बार जनता का विरोध किस रूप में सामने आया? कहा जा रहा है कि ब्रिटिश हुकूमत के विरोध में बिहार में पहली बार जनता का विरोध किस रूप में आया? सन्यासी विद्रोह के रूप में, नील विद्रोह के रूप में, कोल विद्रोह के रूप में या फिर संथाल विद्रोह के रूप में। देखिए बाबू, यहाँ पर सन्यासी जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। सन्यासी विद्रोह सर्वप्रथम जो शुरू हुआ था यह हुआ था बंगाल में, है ना। बंगाल में सन्यासियों ने विद्रोह शुरू कर दिया था अंग्रेजों के खिलाफ। गिरी ब्राह्मणों के द्वारा सन्यासी विद्रोह मुख्य रूप से शुरू किया गया था। ठीक है, अब ये जो सन्यासी विद्रोह है इसका मेन जो केंद्र पूछा जाता है कि मेन केंद्र या सर्वप्रथम सन्यासी विद्रोह का प्रभाव बिहार के किस क्षेत्र में पड़ा था, तो पूर्णिया में, ठीक है। पूर्णिया जो है वो बंगाल से लगा हुआ क्षेत्र है, यहीं से इसकी शुरुआत हुई थी। कब? सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में, ठीक है, सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में। तो सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ तक लगभग चला था। मजनू शाह, देवी चौधरानी, ये सब इसके मुख्य नेता थे। मजनू शाह, देवी चौधरानी, ठीक है, ये सब इसके सन्यासी विद्रोह के मुख्य नेता थे, ठीक है, रामानंद गोसाई। नेक्स्ट है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। क्वेश्चन नंबर 43, अच्छे से देखिएगा और आंसर कीजिएगा। पहला है, बिहार में कृषकों के सबसे प्रभावशाली नेता स्वामी सहजानंद सरस्वती थे। स्वामी सहजानंद का प्रारंभिक नाम नौरंग राय था। स्वामी सहजानंद ने बिहटा में सीताराम आश्रम की स्थापना की। सही कथन बताना है कि इनमें से सही कौन सा है, बताइए। क्वेश्चन नंबर 43, देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा ये सभी के सभी कथन बिल्कुल करेक्ट हैं, बिल्कुल सही हैं, ठीक है। सीताराम आश्रम की स्थापना इनके द्वारा कब किया गया था? उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में, 1927 में। आगे है, बिहार का मैदान विकसित हुआ। बिहार का मैदान विकसित हुआ, क्वेश्चन नंबर 44। बिहार का मैदान विकसित हुआ अंगारा लैंड के विखंडन से, गोंडवाना लैंड के विखंडन से, टेथिस सागर के ऊपर या बिग बैंग से। ये पहले भी मैं आप लोगों को बता चुका हूं। देखिए इसका सही आंसर होगा टेथिस सागर के ऊपर, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, टेथिस सागर के ऊपर। अब थोड़ा सा मैं ये आप लोगों को शायद अभी हाल ही में बताया था, लेकिन थोड़ा सा बता देता हूं फिर से। मैंने बताया था कि ये हमारी पृथ्वी है और पृथ्वी का जो अभी हम लोग स्थलखंड देखते हैं, सात अलग-अलग महाद्वीप हैं, ये सब आपस में जुड़े हुए थे, जिसको हम लोगों ने कहा था पेंजिया, ठीक है, पेंजिया। और पेंजिया के चारों ओर जल था, है ना, जो महासागर अभी हैं, सागर महासागर हैं। और इसको हमने क्या कहा था? इसको हमने कहा था पैंथालासा, ठीक है, पैंथालासा कहा था। अब बाद में इसमें दरार उत्पन्न हो जाती है, ठीक है, दरार उत्पन्न हो जाती है, जिससे पेंजिया दो भागों में बढ़ जाता है। ऊपर वाले भाग को हमने कह दिया था अंगारा लैंड, ठीक है, अंगारा लैंड, और नीचे वाले हिस्से को हमने कह दिया था गोंडवाना लैंड, ठीक है, गोंडवाना लैंड। अब ये जो पानी इसमें प्रवेश किया, ऐसे दरार हुआ तो, तो इसी को हमने कह दिया टेथिस सागर, ठीक है, टेथिस सागर।
तो ये चीज़ याद रखना है। टेथिस सागर के मलबे से ही बहुत सारे मैदानों का निर्माण हुआ है, हमारे बिहार का भी निर्माण हुआ है। तो बिहार के कुल क्षेत्रफल का लगभग 95% जो हिस्सा है वो टेथिस सागर के मलबे से विकसित हुआ है, ठीक है। आगे का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, सही है? इनमें से कौन सा कथन सही है? बिहार के दक्षिण पठारी प्रदेश पूर्व कैम्ब्रियन काल में निर्मित हैं। विंध्य शैल समूह का पूर्वी विस्तार कैमूर का पठार है। गया, नवादा, मुंगेर, बांका जिलों में ग्रेनाइट, नीस, सिस्ट, क्वार्टजाइट से बने आर्कियन चट्टान जो है वो पाए जाते हैं। कौन सा कथन सही है? इन तीनों में आपको बताना है कि कौन सही है। बताइए बाबू। ज्योग्राफी में वो सब बताऊंगा पूरे विस्तार पूर्वक। देखिए, एग्जाम जब खत्म हो जाएगा आप लोगों का, 30 सितंबर को है, तो 30 सितंबर के पहले मैं विस्तार पूर्वक कुछ भी नहीं पढ़ाऊंगा यूट्यूब पर, रिवीजन ज़्यादा कराने वाला हूँ, ठीक है। इसके बाद जैसे ही 30 सितंबर को हमारा ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद एनसीईआरटी में पढ़ा रहा था, थोड़ा सा उसमें और बाकी रह गया हिस्ट्री, ज्योग्राफी शुरू करने वाला हूँ मैं, ठीक है, एनसीईआरटी का। और मैं दावे के साथ ये कह सकता हूँ कि एनसीईआरटी ज्योग्राफी अगर ट्वेल्थ क्लास तक, खास करके एलेवेंथ क्लास में इतनी चीज़ें दी हुई ना, ट्वेल्थ क्लास तक अगर आपने ज्योग्राफी पढ़ लिया ना, तो किसी भी बुक को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है bpsc के लिए। इतने बेहतरीन ढंग से एनसीईआरटी में लिखा हुआ है और मैं कवर करूंगा उसको पूरे विस्तार पूर्वक, बहुत अच्छे से कवर करूंगा ज्योग्राफी को, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ये 67th bpsc pre को निपटा लेते हैं, इसके बाद हम लोग आएंगे। क्वेश्चन नंबर 45, देखिए बाबू इसका सही आंसर है तीनों, तीनों ठीक, ऑप्शन डी जो कर रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं। बिहार में मार्च से मई महीने में होने वाली वर्षा क्या कहलाती है, बताइए। कहा जा रहा है कि बिहार में मार्च से मई महीने में होने वाली वर्षा क्या कहलाती है? बैसाखी, आम्र वर्षा, मानसूनी वर्षा या इनमें से कोई नहीं। 46, देखिए इसका सही आंसर होगा काल बैसाखी कहा जाता है, है ना, काल बैसाखी कहा जाता है। और इस महीने में जो चक्रवात उठते हैं और उस चक्रवात से जो वर्षा होती है इसी को काल बैसाखी कहा जाता है, है ना। आम्र वर्षा केरल में कहा जाता है, केरल में। तराई क्षेत्र में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तराई क्षेत्र में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, बताइए।
तराई क्षेत्र मैंने आप लोगों को पहले ही बता रखा है, तराई क्षेत्र किसको कहते हैं। देखिए जो पर्वत वाले क्षेत्र होते हैं, पर्वत का नीचे वाला जो मैदान होता है, हिस्सा होता है, उसको हम तराई क्षेत्र कहते हैं, ठीक है। तो उसमें किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है ये पूछा जा रहा है आपसे। देखिए इसका सही आंसर होगा दलदली मिट्टी, और छियासठवीं BPSC में ये क्वेश्चन पूछा गया था। बिहार में अगर हम बात करें, एक मिनट, ये है बाबू हमारा बिहार, ठीक है। इस बिहार में तराई मिट्टी का विस्तार कहाँ है? तो ये वाला जो क्षेत्र है, ये वाला जो हिस्सा है, यह तराई क्षेत्र का हिस्सा है, ठीक है। यहाँ पर पश्चिमी चंपारण है, पश्चिमी चंपारण से लेकर के और किशनगंज का जो क्षेत्र है ये तराई क्षेत्र के अंतर्गत आता है, और इस क्षेत्र में हम लोगों को दलदली मिट्टी देखने को मिलती है, ठीक है, दलदली मिट्टी देखने को मिलती है। बिहार राज्य में गौतम बुद्ध अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? क्वेश्चन नंबर 48, 48। बिहार राज्य में गौतम बुद्ध अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? बेतिया, पूर्णिया, गया या वैशाली? देखिए सबसे बड़ा तो कमी आप लोगों में ये है कि आप लोग बिना सोचे समझे किसी भी आंसर को कह देते हैं कि ये तो गलत है, ठीक है। हाँ, कभी-कभी मैंने कमेंट में देखा है कि सच में कहीं पे एक आध क्वेश्चन जो है वो कभी मिस्टेक हो जाता है, गलत हो जाता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ इसलिए आते हैं कि हाँ ये भी गलत है, ठीक है, ये भी गलत है। बिहार की राजधानी पटना नहीं है, बिहार की राजधानी जमशेदपुर है, वो जबरदस्ती लिखेंगे कमेंट में, ठीक है। बिहार राज्य में गौतम बुद्ध अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? 48, इसका सही आंसर होगा यह है गया में। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा गया में। इसकी स्थापना 1976 में की गई थी। इसकी स्थापना 1976 ईस्वी में की गई थी। लगभग 25 स्क्वायर किलोमीटर में, 25.83 स्क्वायर किलोमीटर में लगभग ये फैला हुआ है। हम बहुत बड़ी भूल करेंगे यदि हम बिहार की जनता और उनके मंत्रिमंडल को लीग के नेताओं के हिंसक व असभ्य आक्रमणों के आगे असुरक्षित छोड़ देंगे। ये कथन 1946 में किसने कहा था? बताइए। 1946 ईस्वी में किसने कहा था? महात्मा गांधी, नेहरू, राजेंद्र प्रसाद या सरदार वल्लभ भाई पटेल? देखिए ये बात कही थी सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार बिहार के शीर्ष चार न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाले, न्यूनतम है ध्यान दीजिएगा, कम से कम पुरुष साक्षरता वाले जिलों का सही आरोही क्रम में चयनित कीजिए। क्वेश्चन नंबर 50।
न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाले जिलों का चयन करना है। देखिए बाबू, यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन सी को, ठीक है, पूर्णिया, कटिहार, सीतामढ़ी, शिवहर और मधेपुरा। पूर्णिया का पुरुष साक्षरता दर कितना है? 59.06, ठीक है, 59.06% है, ठीक है। वहीं कटिहार की बात करें तो 59.36 है, 59.36 है, 60.64 है, 60.64 है इसका सीतामढ़ी का। वहीं शिवहर की अगर हम बात करें तो 61% है, सिक्सटी, हाँ, 61.31% है, 31% है। वहीं मधेपुरा की हम बात करें तो 61.71% है मधेपुरा का, ठीक है। तो बढ़ते क्रम में है, देख लीजिएगा। डंकन जल संधि किसके बीच स्थित है? चलिए, अभी तक हम लोगों ने 50 प्रश्नों को पूरा कर लिया है आज एपिसोड 2 में, ठीक है, इक्यावनवे में है। तो आप लोग थोड़ा सा बताइए कि आप लोगों को कैसा लगा अभी तक 50 प्रश्न, और क्या आप लोगों को कुछ सीखने को मिला इस 50 प्रश्न में, क्या आप लोगों को रिवीजन हुआ, ये थोड़ा सा आप लोग बताइए। आधा कर चुके हैं 50% आज का, ठीक है। और इसी के साथ लाइक और शेयर कर दीजिए। हाफ सेंचुरी हमने लगा लिया है 50%। डंकन जल संधि किसके बीच स्थित है? मिनिकाय और, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, है ना, टाइपिंग थोड़ा सा मिस्टेक है बाबू। डंकन जल संधि दक्षिण अंडमान और छोटा अंडमान, मिनिकाय और मालदीव, अंडमान और car Nicobar. Question number 51, हम्म, revision हो रहा है। चलिए बाबू देखिए, इसका सही आंसर होगा दक्षिण अंडमान और छोटा अंडमान के बीच में है डंकन जल संधि। तस्वीर लगाया हुआ है यहाँ पर, देखिए डंकन पास है, ठीक है, यहाँ पर डंकन पास है, ये डेक्कन पास है, डक्कन पास है। ये किसके किसके बीच में है? ये है दक्षिण अंडमान और लघु अंडमान के बीच में, ठीक है, साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान। ये वाला जो क्षेत्र है ये साउथ अंडमान है और ये है लिटिल अंडमान, इसके बीच में है डंक, डेक्कन पास, डंकन जल संधि, ठीक है। अच्छा, इसी से क्वेश्चन एक और पूछा जाता है, ठीक है, अंडमान निकोबार से ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि 10 डिग्री चैनल किसको अलग करता है। तो 10 डिग्री चैनल जो है ये वाला जो आप देख रहे हैं, ठीक है, 10 डिग्री चैनल है, 10 डिग्री चैनल है। और 10 डिग्री चैनल जो है ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है और ये किसको अलग करता है? अंडमान और निकोबार को अलग करता है। ये है अंडमान और इधर वाला जो क्षेत्र है ये है निकोबार। या क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है, ये देखिए ये है लिटिल अंडमान, ठीक है, लिटिल अंडमान और ये है कार निकोबार। तो लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में ये है 10 डिग्री चैनल। तो ऐसे भी प्रश्न आप लोगों से पूछे जाते हैं। पीर पंजाल श्रेणी पाई जाती है, बगल में तस्वीर भी लगाया हुआ है, आप देख सकते हैं। पीर पंजाल श्रेणी पाई जाती है अरुणाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर में, पंजाब में या फिर उत्तराखंड में। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी जो कर रहे हैं जम्मू कश्मीर, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। पीर पंजाल, यहाँ पे आप देखिए ये जम्मू कश्मीर का हिस्सा है, मैप है, और जम्मू कश्मीर में यहाँ से यहाँ तक का ये वाला जो है पीर पंजाल श्रेणी है। हिमालय का, हिमालय की जो श्रेणी है ये पीर पंजाल श्रेणी है, ठीक है। और पीर पंजाल श्रेणी, धौलाधार और महाभारत ये हिमाचल श्रेणी का हिस्सा है बाबू, ठीक है, ये हिमाचल श्रेणी का हिस्सा है। पीर पंजाल लघु हिमालय का सबसे दक्षिणी हिस्सा है, इसमें है लघु हिमालय में है, लघु हिमालय में है ये पीर पंजाल। इसकी औसत ऊंचाई 1400 से 4100 मीटर है, 1400 से 4100 मीटर इसकी औसत ऊंचाई है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी ज्वार बनाती है? इनमें से कौन सी नदी है जो ज्वार बनाती है? सबसे पहले इस चीज को समझिए कि ज्वार किसको कहते हैं। आप लोगों ने नाम सुना होगा ज्वार भाटा, है ना, ज्वार भाटा जिसको हम अंग्रेजी में टाइड्स बोलते हैं। ज्वार भाटा कहाँ उत्पन्न होते हैं? तो ये उत्पन्न होते हैं सागर में, समुद्र में उत्पन्न होते हैं। जो लहरें होती हैं समुद्र की, और ये लहरें ऐसे आगे बढ़ती हैं, ठीक है। ज्वार भाटा निर्मित उत्पन्न होने के पीछे कारण क्या है? सूर्य और चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल। चंद्रमा पृथ्वी को अपनी ओर खींचने का प्रयास करता है, जिससे पानी का हिस्सा थोड़ा सा ऊपर उठ जाता है। तो ये जो लहरें हैं, इसी लहर को हम बोलते हैं ज्वार भाटा, ठीक है। तो ऊंचा उठा हुआ ये वाला जो हिस्सा होता है इसी को हम ज्वार कहते हैं, ठीक है। और नीचे जो पानी ऐसे फिर गिर जाता है इसको हम भाटा कहते हैं, भाटा। तो नदियों में अक्सर आप लोगों ने नहीं देखा होगा, नदियों में ज्वार भाटा उत्पन्न नहीं होते हैं। नदियों का जल जो है वो गतिशील जल होता है और समुद्र का जल अस्थायी जल होता है, रुका हुआ जल होता है। तो एक नदी है जिसका नाम है हुगली, ठीक है, हुगली, इसमें ज्वार उत्पन्न होते हैं, ठीक है, इसमें ज्वार उत्पन्न होते हैं। तो ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा।
तमिलनाडु का समुद्र तट कहलाता है, तमिलनाडु का समुद्र तट क्या कहलाता है बताइए? सरकार तट, कोंकण तट, मालाबार तट या कोरोमंडल तट, क्या कहलाता है बाबू? देखिए इसका सही आंसर है ऑप्शन डी जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। देखिए इधर अगर देखा जाए तो यह है गुजरात, और गुजरात से लेकर के और इधर पश्चिम बंगाल तक हमारा जो क्षेत्र है, हमारा जो भूभाग है, ये तटीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। कितने ऐसे राज्य हैं बाबू? तो नौ राज्य हैं जो समुद्र के साथ सीमा बनाते हैं, ठीक है। तटीय राज्य कितने हैं? नौ राज्य हैं। तो इधर पश्चिम और इधर है पूरब, इसको हम पूर्वी घाट और इधर पश्चिमी घाट भी बोलते हैं। तो पश्चिम में ये गुजरात से लेकर के और यहाँ पर है गोवा, गुजरात से लेकर के और गोवा तक का जो ये वाला तट है, जो हिस्सा है, इसको हम बोलते हैं कोंकण तट बोलते हैं, ठीक है। इसको हम कोंकण तट के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। गोवा से लेकर के कर्नाटक का जो तटीय हिस्सा है इसको हम केनरा तट कहते हैं। यहाँ से यहाँ तक, गोवा से कर्नाटक तक का जो क्षेत्र है इसको हम आ, केनरा तट बोलते हैं। वहीं कर्नाटक से केरल तक का जो तटीय हिस्सा है इसको हम मालाबार तट कहते हैं, ठीक है। इसको हम मालाबार तट कहते हैं। अब हम पूरब की ओर चले, ये पश्चिमी तट था, पूरब की ओर अगर हम चले तो यहाँ से देखिए केरल से लेकर के और आंध्र प्रदेश तक का जो हिस्सा है, है ना, सॉरी तमिलनाडु से लेकर के आंध्र प्रदेश तक का जो हिस्सा है इसको हम कहते हैं कोरोमंडल तट। यही आपसे पूछा जा रहा था, ठीक है, कोरोमंडल। आंध्र प्रदेश से पश्चिम बंगाल का जो क्षेत्र है इसको हम बोलते हैं बोलते हैं डेल्टा क्षेत्र बोलते हैं, ठीक है। भारत की अगर हम बात करें तो ये हमारा भारत है और भारत जो है, भारत का तटीय रेखा जो है इकसठ सौ किलोमीटर है, याद रखिएगा इकसठ सौ किलोमीटर है, ये आपको याद रखना है। भूमि का तट जो है ग्यारह सौ संतानवे है, ग्यारह सौ संतानवे, जिसमें द्वीप ये सब भी हैं, द्वीपों का तट। सबसे बड़ा तट वाला जो राज्य है उसका नाम है गुजरात, है ना, गुजरात। निम्न में से कौन सा हिमनद सबसे बड़ा है? सियाचिन, बालतोरो, चोंगोलुंगमा या बियाफो? क्वेश्चन नंबर पचपन, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए सियाचिन ग्लेशियर, ये सबसे बड़ा ग्लेशियर है। ग्लेशियर किसको कहा जाता है बाबू? पर्वतों पर ऊंचाई ज़्यादा होने से तापमान कम हो जाता है, जिसके कारण बर्फ से वो पर्वत जो है वो ढक जाता है। और बर्फ का ऐसा हिस्सा जहाँ से बर्फ पिघलता है और पानी जो है वो निकलता है, उससे नदियों का निर्माण होता है, उसको हम ग्लेशियर बोलते हैं। तो सियाचिन ग्लेशियर जो है ये हिमनद हम इसको बोलते हैं, ठीक है, ग्लेशियर ये सबसे बड़ा है, ठीक है। ये पूर्वी काराकोरम दर्रे में हिमालय पर्वत में स्थित है, पूर्वी काराकोरम दर्रे में है, ये पूर्वी काराकोरम दर्रे में है। लंबाई छिहत्तर किलोमीटर है। इसकी लंबाई की अगर हम बात करें तो लगभग 76 किलोमीटर इसकी लंबाई है, ठीक है। समुद्र तल से ऊंचाई पाँच हज़ार सात सौ पैंतीस है, तिरपन है, पाँच हज़ार सात सौ तिरपन मीटर इसकी ऊंचाई है, ठीक है, इसकी ऊंचाई है। निम्नलिखित में से कौन भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है? भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात इनमें से कौन है? जोग जलप्रपात, कुचिकल जलप्रपात, राकिम कुंड जलप्रपात या केवटी जलप्रपात। क्वेश्चन नंबर 56, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कुचिकल जलप्रपात। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है कुचिकल, 455 मीटर, 455 मीटर इसकी हाइट है कुचिकल जलप्रपात की। बात यह आती है कि ये किस नदी पर है, तो वराही नदी पर है, ये वराही नदी पर है। किस राज्य में है बाबू? तो ये है कर्नाटक में है, वराही नदी के ऊपर, ठीक है। जोग जलप्रपात को गरसोप्पा जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है, ये भी कर्नाटक में शरावती नदी पर है, ठीक है, ये भी शरावती नदी पर कर्नाटक में है। इसकी ऊंचाई 255 मीटर है, इसकी ऊंचाई 255 मीटर है, ठीक है। जोग या गरसोप्पा जलप्रपात इसको कहा जाता है, या महात्मा गांधी जलप्रपात भी इसको कहा जाता है। केवटी जलप्रपात की अगर हम बात करें तो केवटी जलप्रपात जो है ये है मध्य प्रदेश में रीवा जिले में, ये मध्य प्रदेश में रीवा जिले में तमसा नदी पर है, तमसा नदी पर है। इसकी हाइट की अगर बात करें तो देखिए केवटी फॉल का तो हाइट मुझे याद नहीं आ रहा है, आप लोग गूगल करके और मुझे बता सकते हैं, ठीक है। तो हाँ, अंठानवे मीटर है शायद, अंठानवे मीटर इसकी हाइट है, 98 मीटर है, ठीक है। टोंस नदी की सहायक नदी है तमसा नदी और इसी के ऊपर है ये केवटी जलप्रपात। रकीम कुंड जलप्रपात ये है बिहार में, ठीक है, रकीम कुंड जलप्रपात ये बिहार में है बाबू, ठीक है। और औसान नदी की सहायक नदी पर है, गायघाट नदी एक नदी है, ठीक है, गायघाट नदी औसम नदी की सहायक नदी, इसी के ऊपर है रकीम कुंड जलप्रपात। एक सौ अड़सठ मीटर इसकी ऊंचाई है, एक सौ अड़सठ मीटर। माउंट एटना है, माउंट एटना है माउंट एटना है एक पर्वत, एक पर्वत शिखर, एक ज्वालामुखी, एक पठार। सेशन को शेयर कीजिए आप लोग, जितना हो सके शेयर करते जाइए, रुकना नहीं है, थकना नहीं है। देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा ये एक ज्वालामुखी पर्वत है माउंट एटना। बात आती है कि ये है कहाँ पर, तो ये जो आप देख रहे हैं ये इटली देश है, ठीक है, और इटली का एक ये हिस्सा है, ठीक है, सिसिली द्वीप। और सिसिली द्वीप में एक शहर है कैटेनिया, और इसी कैटेनिया में है ये माउंट एटना ज्वालामुखी। इसी कैटेनिया में माउंट एटना ज्वालामुखी है। तो माउंट एटना ज्वालामुखी की अगर हम लोग बात करें तो ये किस प्रकार की ज्वालामुखी है? तो ये सक्रिय ज्वालामुखी है। इसकी ऊंचाई कितनी है? तीन हज़ार तीन सौ बीस मीटर, तीन हज़ार तीन सौ बीस मीटर इसकी ऊंचाई है। यूनेस्को में इसको शामिल किया गया है दो हज़ार तेरह में। यूनेस्को में, यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में इसको शामिल किया गया है। दो हज़ार इक्कीस में इसमें विस्फोट हुआ था, विस्फोट हुआ था दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? देखिए इसका सही आंसर होगा मेकांग म्यांमार। वांगहो नदी चीन में बहती है, ठीक है। लीना रूस में है, मरे डार्लिंग ऑस्ट्रेलिया में। लेकिन मेकांग नदी की अगर हम बात करें तो मेकांग म्यांमार ये सही सुमेलित नहीं है। मेकांग कहां पर बहती है बाबू, जल्दी से बताइए। मेकांग नदी लाओस और कंबोडिया में बहती है, लाओस में एवं कंबोडिया में, लाओस और कंबोडिया में बहती है। निम्न देशों में से किस एक की सीमा सागर से नहीं लगी हुई है? इनमें से कौन सा देश है जिसकी सीमा सागर से नहीं लगी हुई है? अर्मेनिया, अजरबैजान, कजाकिस्तान या तुर्कमेनिस्तान। Question number 59, question number 59 देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा अर्मेनिया। ऑप्शन ए जो कर रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं, सागर से नहीं लगी हुई है। यहां पर मैप में थोड़ा सा देखिए, ये है अर्मेनिया, ठीक है, ये अर्मेनिया चारों ओर से आप देख रहे हैं कि स्थल खंड से घिरा हुआ है, यानी कि ये लैंडलॉक कंट्री है, ठीक है। वहीं इधर ऑप्शन में अजरबैजान दिया हुआ था, अजरबैजान जो है वो कैस्पियन सागर से लगा हुआ है। ये जो आप देख रहे हैं ये है कैस्पियन सागर, ठीक है, ये कैस्पियन सागर है। और कैस्पियन सागर से इधर अजरबैजान लग रहा है, ईरान भी लग रहा है, तुर्कमेनिस्तान भी लग रहा है, ठीक है, और कजाकिस्तान भी कैस्पियन सागर से लगा हुआ है, रूस भी कैस्पियन सागर से लगा हुआ है, ठीक है। सारगैसो समुद्र की विशिष्टता है, सारगैसो सागर की विशिष्टता है। अच्छा, मैप नहीं दिखा आप लोगों को? अच्छा, अब की बार से डार्क मैप यूज करूंगा। बताइए, कहा जा रहा है कि सारगैसो समुद्र की विशेषता है अति ठंडा पानी, अति गर्म पानी, अत्यधिक लवणीय पानी, विशिष्ट समुद्री वनस्पति। क्वेश्चन नंबर 60, देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, विशिष्ट समुद्री वनस्पति। थोड़ा सा मैप में देख लीजिए। देखिए सारगैसो की अगर हम बात करें तो महासागरों में जब ठंडा जल और गर्म जल, ठीक है, गर्म और ठंडा जल की धाराएं चलती हैं, जहां ये गर्म और ठंडी जल धाराओं का मिलन होता है, ठीक है, ठंडी जलधारा और गर्म जलधारा का मिलन होता है, वहाँ प्लैंकटन विकसित होते हैं, प्लैंकटन, ठीक है। प्लैंकटन जो है एक समुद्री जीव होते हैं, वनस्पति होते हैं एक तरह से, ठीक है, इनका विकास होता है। और प्लैंकटन जो होता है वो मछली का चारा समझिए तो होता है, ठीक है, मछली का भोजन होता है। इसीलिए सारगैसो जहाँ पर है वहाँ पर मछलियों का विकास सबसे ज़्यादा है, ठीक है, मछली उत्पादन का केंद्र है ये, ठीक है। तो उत्तरी अटलांटिक का हिस्सा है ये सारगैसो सागर। भारतीय संविधान का कौन सा भाग और अध्याय संघ और राज्यों के मध्य विधायी संबंधों के विषय में सही है? बताइए। क्वेश्चन नंबर 61, भाग 11 अध्याय 1, ठीक है, अनुच्छेद 245 से 255 तक संघ और राज्यों के बीच विधायी शक्ति के वितरण का 200 अनुच्छेद 245 से 255 तक, ठीक है। भूमि सुधार अधिनियम को संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए सम्मिलित किया गया है। कहा जा रहा है कि भूमि सुधार अधिनियम को संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए सम्मिलित किया गया है सातवीं अनुसूची में, नौवीं अनुसूची में, आठवीं में या दसवीं अनुसूची में। चैनल पे जो भी नए स्टूडेंट आए होंगे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को हर समय मिलता रहे। क्वेश्चन नंबर 62, इसका सही आंसर होगा नौवीं अनुसूची में। नौवीं अनुसूची में पहला संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था, है ना, और इसमें नौवीं अनुसूची को शामिल किया गया था। इसके द्वारा भूमि सुधार को और जमींदारी उन्मूलन के जो अधिनियम है, संवैधानिक सुरक्षा जो है वो प्रदान करता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अखिल भारतीय सेवाओं के गठन का प्रावधान किया गया है? अखिल भारतीय सेवाओं के गठन का प्रावधान किया गया है। इसका सही आंसर होगा अनुच्छेद 312 के अंतर्गत, ठीक है, अनुच्छेद 312। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? अच्छे से देखिएगा, इनमें से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? देखिए बाबू, अनुच्छेद 48 ऑप्शन डी, न्यायिक न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण, ये अनुच्छेद 50 के अंतर्गत है, न कि 48 में है, आर्टिकल 50 में है, अनुच्छेद 50 में इसका वर्णन है। निम्नलिखित में से असत्य कथन कौन सा है? गलत। प्रतिवर्ष 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को हर साल मनाया जाता है, ठीक है। अब इसके बारे में बताइए, अनुच्छेद 326 में मतदाता की न्यूनतम आयु 18 वर्ष निर्धारित की गई है। कोई उम्मीदवार लोकसभा चुनाव में संतावन लाख रुपए तथा विधानसभा चुनाव में 28 लाख रुपए खर्च कर सकता है। निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक निकाय है। अच्छा, ये अलग अलग हो गया, यहाँ पे ये होगा ए, ये बी, ये सी, ये डी और ये होगा ई, ठीक है, यहाँ से होगा A B C D E, correct कर लीजिएगा थोड़ा सा। देखिए बाबू, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन सी गलत है। कोई उम्मीदवार लोकसभा चुनाव में संतावन लाख रुपए तथा विधानसभा चुनाव में 28 लाख रुपए का व्यय कर सकता है, ये गलत है। चौवन लाख रुपए है, है ना, चौवन लाख रुपए और 20 लाख रुपए है, चौवन लाख और 20 लाख। भारत में पंचायती राज प्रणाली संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत प्रारंभ की गई? बताइए। भारत में पंचायती राज प्रणाली संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत प्रारंभ की गई?
बत्तीस, चालीस, पैंतालीस या फिर इक्यावन। देखिए बाबू, इसका सही जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, चालीस के निर्देशों के अंतर अंतर्गत प्रारंभ की गई थी। देखिए, भारत में पंचायती राज प्रणाली की स्थापना संविधान के नीति निदेशक तत्व के अंतर्गत किया गया था, ठीक है, नीति निदेशक तत्व के अंतर्गत किया गया था और अनुच्छेद 40 के निर्देशों के अनुसार, ठीक है। तो ये याद रखना है। न्यायिक पुनर्विलोकन प्रचलित है, न्यायिक पुनर्विलोकन प्रचलित है केवल भारत में, केवल अमेरिका में, केवल ब्रिटेन में, भारत और अमेरिका दोनों में। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, भारत और अमेरिका दोनों में। न्यायिक पुनर्विलोकन भारत और अमेरिका दोनों में प्रचलित है, ठीक है। कहने का मतलब यह हुआ कि कार्यपालिका के किसी आदेश या विधायिका के किसी कानून पर न्यायालय पुनः विचार कर सकता है, ठीक है। न्यायालय जो है वो पुनः विचार कर सकता है, इसी को न्यायिक पुनर्विलोकन कहते हैं। तो ये भारत और अमेरिका दोनों में प्रचलित है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास किससे संबंधित है? अनुच्छेद दो सौ उनचास किससे संबंधित है? इसका सही आंसर होगा राज्य सूची के विषयों के संबंध में संसद की विधायी शक्तियों से। राज्य की विधानसभा के सत्रावसान का आदेश किसके द्वारा दिया जाता है? बताइए। राज्य की विधानसभा के सत्रावसान का आदेश किसके द्वारा दिया जाता है? राज्यपाल, विधानसभा अध्यक्ष, मुख्यमंत्री या विधि मंत्री? क्वेश्चन नंबर 69। देखिए इसका सही आंसर होगा राज्यपाल। अच्छा, आप लोग ये बताइए कि रणभूमि का सीजन टू भी लाया जाए, सीजन टू का रिलीज कर दिया जाए बीस तारीख के बाद। ये सीजन वन है और सीजन वन में टोटल दस एपिसोड होगा, है ना। और सीजन टू अगर आप लोग कहेंगे तो उसमें भी नौ दस एपिसोड होगा। उप प्रधानमंत्री के पद का सृजन बताइए। हम्म, वेब सीरीज की तरह है ना।
उप प्रधानमंत्री के पद का सृजन मूल संविधान के अंतर्गत हुआ था, संविधान के प्रावधानों से हटकर हुआ, चवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा हुआ, पचासीवें संविधान संशोधन के द्वारा हुआ। देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी। देखिए उप प्रधानमंत्री का ये जो पद है भारत में, संविधान में कहीं पर भी इसका उल्लेख नहीं किया गया है, ठीक है। तो संविधान के प्रावधानों के हटकर और उप प्रधानमंत्री पद बनाया गया। सबसे पहले उप प्रधानमंत्री जो बने थे वो नेहरू जी के समय में पटेल जी बने थे, है ना। जो जीवाणु प्रकाश का उपयोग कर ऊर्जा उत्पन्न करते हैं उन्हें खाली स्थान के रूप में जाना जाता है। किस रूप में जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर 71, इसका सही आंसर होगा फोटो ऑटोट्रॉप्स, ऑप्शन डी। अच्छा, जीवाणु की खोज किसने की थी? जीवाणु की खोज ल्यूवेनहॉक ने किया था, ल्यूवेनहॉक ने, ठीक है। जीवाणु की खोज ल्यूवेनहॉक महोदय ने किया था। कब किया था? सोलह सौ तिरासी ईस्वी में किया था, ठीक है, सोलह सौ तिरासी ईस्वी में किया। इसीलिए जीवाणु विज्ञान का पिता इनको कहा जाता है, ठीक है। लेकिन बात आती है कि जीवाणु नामकरण किसने किया था, मतलब जीवाणु जो नाम है वो किसने दिया था? तो एहरेनबर्ग ने, एहरेनबर्ग ने, ध्यान दीजिएगा, इन्होंने नाम दिया था, नामकरण किया था जीवाणु का, और खोजा था सोलह सौ तिरासी में ल्यूवेनहॉक महोदय ने, ठीक है। रॉबर्ट कोच कॉलरा और तपेदिक जीवाणु की खोज की, किए थे, ठीक है। रॉबर्ट कोच ने कॉलेरा और तपेदिक जीवाणु की खोज इन्होंने की थी, रॉबर्ट कोच के द्वारा किया गया था। जीवाणु का अध्ययन बैक्टीरियोलॉजी कहलाता है। कोशिकाओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है? कोशिकाओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है बताइए? साइटोलॉजी, फिजियोलॉजी, न्यूक्लियोलॉजी या सेलोलॉजी। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए साइटोलॉजी, ठीक है। कोशिकाओं के अध्ययन को साइटोलॉजी कहा जाता है। कोशिका की खोज सोलह सौ पैंसठ में, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किसके द्वारा की गई थी? रॉबर्ट हुक के द्वारा, है ना। रॉबर्ट हुक के द्वारा सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में कोशिका की खोज की गई थी। सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्म है, ठीक है, तो ये सब याद रखना। सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा, सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा, ठीक है, सबसे बड़ी कोशिका है। सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका तंत्र, सबसे लंबी तंत्रिका सॉरी कोशिका तंत्रिका तंत्र, तंत्रिका तंत्र सबसे लंबी कोशिका है, ठीक है। कोशिका सिद्धांत किसने दिया? स्लाइडेन और स्वान ने। कोशिका सिद्धांत किसने दिया? स्लाइडेन एवं स्वान महोदय ने कोशिका सिद्धांत दिया था, ठीक है। भारत में कृष्ण क्रांति किस उत्पाद के विनिर्माण से संबंधित है? कृष्ण क्रांति बताइए, भारत में कृष्ण क्रांति किस उत्पाद के विनिर्माण से संबंधित है? काली क्रांति भी इसको हम कह सकते हैं, कच्चा तेल से है ना, कच्चा पेट्रोलियम से संबंधित है कृष्ण क्रांति, ठीक है। हरित क्रांति खाद्यान्न उत्पादन, श्वेत क्रांति दूध उत्पादन, भूरी क्रांति उर्वरक उत्पादन, रजत क्रांति अंडा उत्पादन। हम दूध का विशिष्ट गुरुत्व किसके द्वारा मापेंगे? गुरुत्व कहा जा रहा है, दूध का विशिष्ट गुरुत्व किसके द्वारा मापेंगे? क्वेश्चन नंबर 74, हाइड्रोमीटर का उपयोग करके। और दूध की शुद्धता हम लैक्टोमीटर से मापते हैं, लैक्टोमीटर से दूध की शुद्धता को मापा जाता है, ठीक है। क्रायोजेनिक है, क्रायोजेनिक है। क्वेश्चन नंबर 75, देखिए इसका सही आंसर होगा बहुत कम तापमान का वैज्ञानिक अध्ययन क्रायोजेनिक कहलाता है, ठीक है। जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से 150 डिग्री सेंटीग्रेड के तापमान को क्रायोजेनिक कहा जाता है, ठीक है, क्रायोजेनिक ताप कहा जाता है। निम्न में से तत्व कौन सा है, कौन सा लवण अग्निक्रीड़ा को रंग प्रदान करता है? बताइए। मतलब कि पटाखे ये सब जब जलाते हैं आप लोग तो अलग-अलग प्रकार के रंग निकलते हैं। देखिए इसका सेंस होगा स्ट्रांसियम और बेरियम, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। देखिए स्ट्रांसियम जिसको हम एस आर बोलते हैं, एस आर से डिनोट करते हैं इसको, और बी ए बेरियम। तो आतिशबाजी के दौरान जो हरा रंग होता है वो बेरियम के कारण होता है, ठीक है, हरा रंग बेरियम के कारण होता है। चटक रंग जो होता है वो स्ट्रांसियम के कारण होता है, चटक रंग जो होता है वो स्ट्रांसियम के कारण होता है, ठीक है।
रसायन शास्त्र में साबुन किसका लवण है? रसायन शास्त्र में साबुन किसका लवण है? वसा acid, glycol, phosphorus, ammonium carbonate. Question number 77, fatty acid, वसा एसिड का। निम्न में से कौन विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? इनमें से कौन विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? कौन विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? इसका सही आंसर होगा एनोड रे, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा एनोड रे। विद्युत गोल्डस्टीन ने इसका पता लगाया था सर्वप्रथम, गोल्डस्टीन ने सर्वप्रथम इसका पता लगाया था कब? 1886 में। एल्डिहाइड क्या है? एल्डिहाइड क्या है बताइए। 79 प्रबल ऑक्सीकारक एजेंट, ऑप्शन सी। नाइट्रिक अम्ल निम्नलिखित में से किसके साथ अभिक्रिया नहीं करता है? नाइट्रिक अम्ल किसके साथ अभिक्रिया नहीं करता है? क्वेश्चन नंबर 80 का सही आंसर होगा सोने के साथ। फास्फोरस को पानी में क्यों रखा जाता है? फास्फोरस को पानी में क्यों रखा जाता है? क्वेश्चन नंबर 81, इसलिए रखा जाता है क्योंकि उसका ज्वलन तापमान बहुत कम होता है। ऑक्सीजन युक्त रक्त खाली स्थान है के माध्यम से हृदय के बाहर बहता है। ऑक्सीजन युक्त रक्त जो होता है, मतलब कि जो ब्लड होता है इसमें ऑक्सीजन मिला हुआ जो ब्लड होता है, ठीक है, और ब्लड में जो हीमोग्लोबिन होता है, हीमोग्लोबिन, इसका मेन काम होता है ऑक्सीजन का वहन करना ही, ठीक है, वहन करना। तो वही कहा जा रहा है कि ऑक्सीजन युक्त रक्त के माध्यम से हृदय के बाहर बहता है। महाधमनी, फेफड़े के धमनी, वेन कावा या चौक। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए महाधमनी, ठीक है, महाधमनी।
यूस्टोकी नालिका मानव शरीर के किस भाग में स्थित होती है? यूस्टोकी नालिका मानव शरीर के किस भाग में स्थित होती है? इसका सही आंसर होगा गला। पैंक्रियाज की कोशिकाएं कोशिकाएं जो इंसुलिन उत्पन्न करती है क्या कहलाती हैं? पैंक्रियाज की कोशिकाएं जो इंसुलिन उत्पन्न करती हैं क्या कहलाती हैं? Thymus, oestrogen, copper, epididymis, islet of Langerhans. देखिए इसका सही आंसर होगा option D, islet of Langerhans, ठीक है, लैंगरहैंस, ऑप्शन डी इसको कहते हैं, आंसर होगा, ठीक है। इंसुलिन अग्नाशय के लैंगरहैंस द्वीपिका से स्रावित होता है, ठीक है। और इंसुलिन की अगर हम बात करें तो इंसुलिन की कमी से मधुमेह नामक बीमारी होती है, मधुमेह, ठीक है, डायबिटीज। सिग्मोइड कोलन किसका भाग है? सिग्मोइड कोलन किसका भाग है? छोटी आंत का, बड़ी आंत का, ग्रसनी का या मलाशय का? इसका सही आंसर होगा बड़ी आंत का, ठीक है। थोड़ा सा तस्वीरों में देखिएगा, ये फोटो अगर आप लोगों को नजर आ रहा है तो ये जो ग्रीन में आपको नजर आ रहा है ये है बड़ी आंत, ठीक है, ये बड़ी आंत है। और ये जो आपको हल्का सा रेड में नजर आ रहा है यह है छोटी आंत, छोटी आंत। तो बड़ी आंत की जो दीवार होती है उसमें भोजन के कुछ लवण और जल का अवशोषण होता है, ठीक है, और इसके बाद सीधा जो है मल के रूप में मलाशय में चला जाता है। भोजन का पाचन जो है वो छोटी आंत में होता है, भोजन का पाचन इसमें होता है, छोटी आंत में होता है, पाचन की क्रिया इसी में संपन्न होती है, ठीक है। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन किस शहर में किया जाएगा? अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन किस शहर में किया जाएगा? हैदराबाद, कोलकाता, बेंगलोर या फिर पुणे में? देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, कोलकाता में, हुगली नदी है ना, हुगली नदी पर, हुगली नदी पर किया जाएगा, ठीक है। इसमें खर्च आठ हज़ार पाँच सौ बहत्तर करोड़ आने वाला है, आठ हज़ार पाँच सौ बहत्तर करोड़ रुपए इसमें लगभग खर्च आने वाला है। नौ लाख लोग रोजाना सफर कर पाएंगे उसमें। गुजरात में डिफेंस एक्सपो का बारहवां संस्करण कब आयोजित किया जाएगा? डिफेंस एक्सपो में डिफेंस से संबंधित जो चीज़ें होती हैं, जो हथियार ये सब होते हैं, उसका एक तरह से कहें तो प्रदर्शनी होता है ये, है ना। तो कहाँ होगा बारहवां संस्करण इसका? इसका सही आंसर होगा अक्टूबर 2022 में होगा, गुजरात में होगा, ठीक है, गुजरात में। यहाँ पर फोटो में आप देख सकते हैं कि ऐसी प्रदर्शनी सभी हथियारों ये सब की लगाई जाती है वहाँ पर जा करके, गुजरात के गांधीनगर में, ठीक है, इस बार होगा अक्टूबर में गुजरात के गांधीनगर में। नई दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? क्वेश्चन नंबर अट्ठासी। कहा जा रहा है कि नई दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा, इंडिया इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर। भारत में बर्मिंघम में आयोजित राष्ट्रमंडल खेल 2022 में कितने पदक जीते हैं? भारत ने बर्मिंघम में आयोजित राष्ट्रमंडल खेल 2022 में कितने पदक जीते हैं? भारत ने टोटल कितना पदक जीता है? देखिए इसका सही आंसर होगा भारत ने कुल इकसठ पदक जीते हैं। अब ये जो पदक तालिका है इसको याद रखिएगा, ये नजर आ रहा होगा आप लोगों को, थोड़ा सा बताइए, ये नजर आ रहा है ना? सबसे ऊपर पदक तालिका में ऑस्ट्रेलिया रहा है, यहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना एकदम है, क्वेश्चन आ सकता है यहाँ से, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया में टोटल ऑस्ट्रेलिया ने सड़सठ गोल्ड मेडल जीते हैं, सिल्वर संतावन, ब्रॉन्ज चौवन, टोटल एक सौ अठहत्तर जीता है। दूसरे स्थान पर इंग्लैंड रहा है, तीसरे पे कनाडा रहा है। वहीं भारत की अगर बात की जाए तो भारत जो है ये चौथे स्थान पर रहा है, बाईस गोल्ड, सोलह सिल्वर और तेईस ब्रॉन्ज, टोटल इकसठ पदक भारत ने जीते हैं, ठीक है, ठीक है, भारत ने टोटल इकसठ पदक जीते हैं। तो भारत का याद रखना है और जो टॉप पे है उसको याद रखना है। चलिए आगे चलते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एशिया का सबसे बड़ा प्राइवेट अस्पताल अमृता अस्पताल का उद्घाटन कहाँ किया है? अमृता अस्पताल जो कि एशिया का सबसे बड़ा प्राइवेट अस्पताल है, ठीक है, छह हजार करोड़ की लागत से इसको बनाया गया है, छह हजार करोड़ की लागत से इसको बनाया गया है। इसका उद्घाटन मोदी जी ने किया है। देखिए इसका सही आंसर है ऑप्शन सी फरीदाबाद हरियाणा में, ठीक है। और 6000 करोड़ की लागत से 133 एकड़ भूमि में, 133 एकड़ भूमि में इसको बनाया गया है, ठीक है। 2600 बेड की सुविधा होगी इसमें, 2600 बेड की सुविधा होगी। तस्वीर में मैं थोड़ा सा आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए यही है हॉस्पिटल जो 6000 करोड़ की लागत से बनेगा, 2600 बेड की उपलब्धता होगी इसमें। अब देखिए ये चूँकि प्राइवेट हॉस्पिटल है, ठीक है, ये प्राइवेट हॉस्पिटल है तो इसको, इसका चूँकि एशिया का सबसे बड़ा है लेकिन कुछ भी है, लेकिन प्राइवेट हॉस्पिटल होने के नाते मोदी जी को उद्घाटन करना कितना सही है, आप लोग कमेंट में मुझे बताइए ना। अगर प्राइवेट हॉस्पिटल है तो मोदी जी को इसका उद्घाटन करना कितना सही है, है ना। भले ही एशिया का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है ये, इतना बड़ा आप सरकारी अस्पताल बनाइए, है ना, इस प्रकार की सुविधाएं प्रदान कीजिए और राज्य में दीजिए। डॉक्टर एन कलाइसेल्वी किस भारतीय अनुसंधान संगठन के पहली महिला महानिदेशक बनी है? क्वेश्चन नंबर 91, क्वेश्चन नंबर 91। देखिए इसका सही आंसर होगा वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद। इसके बाद है राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारतीय दल ने कितने स्वर्ण पदक जीते? अच्छा, इसके बारे में अभी जस्ट हम लोगों ने डिस्कस किया। टोटल जो है 22 स्वर्ण पदक जीते, है ना। टोटल 61 था ना, सोने का पदक 22। भारत के 14वें उपराष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? 14वें उपराष्ट्रपति के रूप में इनको चुना गया है। मार्गरेट अल्वा, जगदीप धनखड़, वेंकैया नायडू या विमान बनर्जी। देखिए इसका सही आंसर होगा जगदीप धनखड़। नियुक्ति से क्वेश्चन आ सकता है, पूछा जा सकता है, ठीक है। 14वें उपराष्ट्रपति ये बने हैं। एम वेंकैया नायडू जी का इन्होंने स्थान लिया है। भारत स्वच्छ वायु शिखर सम्मेलन 2022 का चौथा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? चौथा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? क्वेश्चन नंबर 94, बेंगलुरु कर्नाटक में, ठीक है, बेंगलुरु कर्नाटक में।
आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत बढ़े चलो अभियान को किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? क्वेश्चन नंबर पंचानवे, संस्कृति मंत्रालय के द्वारा। ठीक है, युवाओं को और लोगों को एक साथ जोड़ने के लिए। ठीक है, सैन्य अभ्यास, युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के साथ आयोजित किया गया है? भारत और यूएसए के बीच में युद्ध अभ्यास हुआ है। भारत में किस खगोलीय वेधशाला को यूनेस्को की सूची में अधिसूचित किया गया है? कौन सी खगोलीय वेधशाला है जिसको यूनेस्को में अधिसूचित किया गया है? का सही आंसर होगा बिहार खगोलीय वेधशाला। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। किस भारतीय महिला मुक्केबाज ने राष्ट्रमंडल खेल 2022 में महिलाओं की बावन किलोग्राम मुक्केबाजी वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है? क्वेश्चन नंबर अंठानवे का सही आंसर होगा निखत जरीन। निखत जरीन। क्वेश्चन नंबर 98 का ऑप्शन ए। हाल ही में डीआरडीओ के नए अध्यक्ष के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं? डीआरडीओ के नए अध्यक्ष के रूप में किनको नियुक्त किया गया है? इसका सही आंसर होगा समीर वी कामत। इसरो ने पीएसएलवी सी फिफ्टी थ्री के से किस देश के तीन उपग्रहों को अंतरिक्ष की कक्षा में सफलतापूर्वक स्थापित किया है? क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा सिंगापुर। ठीक है, सिंगापुर। वीडियो को लाइक कर दीजिए, आप लोग लाइक और शेयर कर दीजिए, क्योंकि आज का एपिसोड हमारा समाप्त हुआ। ये था आज का सौ प्रश्न। आप लोग थोड़ा सा बताइए कि आप लोगों को आज का सेशन कैसा लगा, क्या आज का सेशन फ़ायदेमंद था या नहीं, रिवीजन हुआ या नहीं, थोड़ा सा आप लोग बता दीजिए। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा जो लाइक नहीं किए हैं, और शेयर भी कर दीजिएगा अपने सभी साथियों के साथ। और हमारे ऐप EduSol को ज़रूर इंस्टॉल कीजिए, और यहाँ पे फ्री मॉक टेस्ट आप लोगों को मिल रहा है, डेली आप लोगों को लगाना है, पचहत्तर सेट अपलोड किया हुआ है। ठीक है, इसका रिजल्ट भी आप लोगों को दिख जाता है, ओवरऑल रैंकिंग आप देख, देख सकते हैं। और यहीं पे इस क्लास का पीडीएफ भी अपलोड कर दिया जाएगा क्लास पीडीएफ में। ठीक है, यह हमारा प्रैक्टिस सेट है, पंद्रह सेट का अभी हाल ही में हमने लॉन्च किया है, और ये current affairs है पूरे बीस महीने का। ये सब आप लोगों को हमारे ऐप EduSol में मिल जाएगा, लिंक भी इन सब का डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो तो इस नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर है ये।
सो चलिए फिर मिलते हैं आगे के क्लास में। आप लोग अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखिए, सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिए। आप लोगों के लिए और भी बहुत सारे सेशन, ये अभी हमारा सीजन वन चल रहा है, सीजन दो भी जरूर आएगा। सो Telegram Group का भी लिंक लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा और ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा। आज सभी पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएंगे।